मैं कभी कभी सोचता हूं कि यह सिगरेट या बीड़ी पीने का क्या परिणाम होगा। क्या यह मेरे स्ट्रोक का कारण बन जाएगा जो मुझे अपने परिवार पर बोझ बना देगा? क्या ये मेरे फेफड़ों के कैंसर का कारण बन जाएगा? क्या ये मुझे मुंह के कैंसर या हृदय रोग या एम्फिसीमा के करीब लाएगा? अगली बार जब आप सिगरेट या बीड़ी पीने की सोचें तो खुद से पूछें, ये सिगरेट या बीड़ी पीने का क्या परिणाम होगा? तंबाकू आज ही छोड़ें। सहायता के लिए एक आठ शून्य शून्य एक एक दो तीन पाँच छह पर कॉल करें या मिस्ड कॉल दें शून्य एक एक दो दो नौ शून्य एक सात शून्य एक पर।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel पे MK Movie Facts पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में रिव्यू करूंगी Vivah full movie full review. जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बातें करूंगी Vivah full movie fact and review और मूवी से जुड़े रोमांटिक फैक्ट जो आप शायद नहीं जानते होंगे। दोस्तों, तो आप लोगों से एक बार और रिक्वेस्ट करती हूँ कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों, अब चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं। विवाह एक 2006 में बनी हिंदी भारतीय भाषा की रोमांटिक ड्रामा फिल्म है, जिसमें सूरज और बड़जात्या द्वारा लिखित और निर्देशित किया गया था। और इसमें Shahid Kapoor और अमृता राव मुख्य भूमिकाओं में है। फिल्म का निर्माण और वितरण राजश्री प्रोड्यूसर द्वारा किया गया था। विवाह दो व्यक्ति की कहानी कहता है और सगाई से लेकर शादी और उसके बाद उनके सफ़र को बताता है। विवाह चौथी फिल्म है जिसमें अमृता राव के साथ Shahid Kapoor है। यह फिल्म 10 नवंबर 2006 को रिलीज हुई और दुनिया भर में पंद्रह सौ उनसठ मिलियन से अधिक की कमाई करके हुई। वर्ष की सबसे बड़ी व्यावसायिक सफलताओं में से एक बन गई। गंभीर स्वागत निरंतर कुछ समीक्षक के पाया कि इसमें नाटकीय रूप से कभी भी फूल हुआ था, लेकिन उसे फिल्म में विवाह को चित्र करने के लिए तारीख में परिवर्तन को ट्रेन करने के लिए श्री श्रीदेव दिया गया था। यह एक अप्रत्याशित सफलता के साथ साथ कपूर और राव की उस समय की सबसे बड़ी व्यावसायिक सफलता बन गई। फिल्म में कपूर और राव की प्रदर्शन में उन्हें स्क्रीन टेलीविज़न में श्रेष्ठ अभिनेत्री और श्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए नामित किया गया था। विवाह सिनेमा और टेलीविज़न पर प्रोडक्शन कंपनी की आधिकारिक साइट के माध्यम से एक साथ रिलीज होने वाली पहली भारतीय फिल्म है। फिल्म में तेलुगु में भी डब किया, किया गया था और परिणाम के रूप में रिलीज किया गया था। Shahid Kapoor जन्म 25 फरवरी उन्नीस सौ इक्यासी एक भारतीय अभिनेता हैं जो फिल्म हिंदी फिल्म में दिखाते हैं। शुरू में रोमांटिक भूमिकाओं में चित्र करने के लिए पहनावे जाने जाते हैं। बाद उन्हें एक्शन फिल्म और थ्रिलर में भूमिकाओं निभाए और तीन फिल्मफेयर पुरस्कार सहित कई पुरस्कारों के प्राप्त किए। अभिनेता कपूर पंकज कपूर और नीलिमा जमीन के बेटे कपूर के शाइम डाउन की कदामी में एक नृत्य के रूप में प्रसिद्ध किया है। वह 1990 में दशक के कुछ फिल्म के बैकग्राउंड डांस के रूप में दिखाई दिए और बाद में उन्हें संगीत वीडियो और टेलीविज़न विज्ञापनों में दिखाया गया। उन्हें 2003 में रोमांटिक ड्रामा इश्क विषय के एक प्रमुख भूमिकाओं के साथ अपने फिल्म की शुरुआत की। एक स्लीपर हिट जिसमें जिसमें लिए उन्हें श्रेष्ठ पुरुष प्रदान के लिए फिल्मफेयर पुरस्कार जीता। सूरज बड़जात्या के शीर्ष कमाई वाली पारिवारिक ड्रामा विवाह 2006 में अभिनय करने से पहले उन्होंने कई विज्ञासी विपत्तों में अभिनय किया था। कपूर में इम्तियाज़ अली और रोमांटिक ड्रामा जब वह पेट 2007 में एक परेशान व्यक्ति और विशाल भारद्वाज की एक्शन फिल्म कमीना 2009 में जुड़वा भाई की भूमिका निभाने के लिए श्रेष्ठ अभिनेता की फिल्मफेयर पुरस्कार के लिए अर्जित किया गया था। एक मध्यवर्गीय लड़की पूनम छोटे से शहर मध्यपुर में रहती है। उसके माता-पिता की मृत्यु बचपन में हो जा हो गई थी और तब उसके चाचा कृष्णकांत ने उसके जीवन में एक पिता का कमी को पूरा कर दिया। हालांकि उसके पत्नी रमा ईर्ष्या करती है कि और पूनम को स्वीकार करने में असमर्थ है। इसके परिवृत की उसके अपनी छोटी रजीना का रंग सांवला है और पूनम से कम सुंदर है। उसके बावजूद रजनी के पूनम के बीच नज़दीकियाँ बढ़ती हैं और खुद को बहन मानती है। नई दिल्ली में एक प्रसिद्ध व्यापारी हरिश्चंद्र बाबाजी के दो बेटे हैं, विवाहित सुनील और मूर्ति शाहिद और सुरक्षित प्रेम। पूनम का सरल और सनोहर व्यवहार भगत एक चौधरी और कृष्णकांत के दोस्त को प्रभावित करता है, जो प्रेम के लिए उसके शादी का प्रस्ताव लेते हैं। हरी हरीश प्रस्ताव पर उनके राय लेता है। झिझक प्रेम को लगता है कि उसे पहले अपने करियर पर ध्यान देना की जरूरी है। हरीश फैसला लेने से पहले उसे पूनम से मिलने के लिए मना लेता है। प्रेम सहमत है। वे मिशा को मिलने जाते हैं और उसमें पूनम को परिचित करके प्रेम और पूनम तुरंत एक दूसरे से आकृष्ट हो जाते हैं, शादी के लिए राजी हो जाते हैं और सगाई कर लेते हैं। कृष्णकांत वाजपेयी को सोनम सवेरम में अपने ग्रंथकाली स्थान पर अभिनय करते हैं ताकि प्रेम और पूनम एक दूसरे को बेहतर तरीके से जान सके। दोनों अपने जीवन से सबसे जा, जादू और रोमांटिक दौर से गुजरते हैं। प्रेम में बढ़ने लगी और जुड़ जुड़ जाते हैं। बाद में हरीश और उसका परिवार तुरंत एक व्यावसायिक बैठक में भाग लेने के लिए घर लौटता है। पूनम और प्रेम टेलीफोन और पत्र के माध्यम से संवाद करने करते हैं। प्रेम व्यवसायिक और शामिल हो जाता है और जापान में एक आवश्यक परियोजना पर काम करता है। लौटने पर परिवार पूनम को एक आश्चर्य के रूप में ले आते हैं और पूनम की पहली यात्रा और प्रेम को सफल व्यवसायिक और पूनम की पहली यात्रा और प्रेम का सफल व्यक्त उदाहरण में सामान्य में एक वस्त्र आयोजित किया गया था। वास्तव और दौरान क्राविदित और ईश्वर राम अपने कमरे में छिप जाते हैं। कृष्णकांत उसके पता है कि अपने गुस्से में उसका सम्मान करता है और राम के प्यार को जीतने के लिए अपने पूरे जीवन की प्रयासों में बा, बावजूद पूनम को स्वीकार करने में इनकार करने पर भी बाहर बोलता है।
वह उसे सूचित करता है कि वह एकमात्र व्यक्ति है जिसमें पूनम की कमी कभी सहायक हुई थी। हालाँकि शादी से दो दिन पहले मीशा के घर में आग लग जाता है। हालाँकि पूनम समय से बाहर हो जाती है। उसे पता चलता है कि रजनी अभी भी अंदर है और उसे बचा लेती है, लेकिन एक प्रकृति के बुरे तरह से जल जाते हैं। डॉक्टर उसके पिता को बताते हैं कि ऐसे मामलों में परिवार भी अपने को इनकार करते हैं। पूनम का निवेदन और एक तस्वीर की वह घायल हो गई थी को सुनकर रजनी पछताते हुए राम को पता चलता है कि वह कितनी क्रूर है। पूनम भग भगत जी टूट के दिल प्रेम को सही कहते हैं क्योंकि वह रामरोध के लिए मधुपुर जाकर रहता है, जैसे कि वह उसके सर्जरी के अनुमति देने वाले छूट पर हस्ताक्षर करने करने वाला है। वह रोना शुरू कर देता है और ऐसे नहीं कर सकता। प्रेम आता है अपने चिट्ठियों को बावजूद पूनम से शादी करने से दिल्ली को बेहतरीन डॉक्टर को लाने के लिए धन यकीन करता है। वह उसके सर्जरी से पहले अनुपस्थित रूप से उसे शादी करता है। दिल्ली के डॉक्टर के मदद से अस्पताल पूनम की सर्जरी सफल पूर्ण करता है। बाद में पूनम और प्रेम प्रारंभिक रूप से शादीशुदा हैं और अपने नए जीवन के लिए घर जाते हैं। अपने शादी की रात में प्रेम पूनम को जले हुए कपड़े पहनने के पहले करता है। फिर फ़िल्म में एक किसी के साथ समाप्त होती है और उसके वैवाहिक जीवन की शुरुआत होती है। प्रेम को ठीक से बुलाता क्योंकि वह समारोह के लिए मधुपुर जा रहा है, जैसे कि वह उसके सर्जरी की अनुमति लेने वाली छूट पर हस्ताक्षर करने वाला है। वह रोना शुरू कर देता है और ऐसे ही नहीं करता। प्रेम आता है अपने चुटी चुटी के बावजूद पूनम के शादी करने और दिल्ली से बेहतर डॉक्टर दिलाने के शुरुआत करता है। सुनील ने हिंदी सीरियलों समंदर में डुएट किया था। उन्नीस सौ छप्पन में वह दूरदर्शन में ए माउथफुल ऑफ स्क्रीन पे अशोक माथुर के रूप में दिखाए गए थे। उन्हें शाइन गेट उन्नीस सौ अड़सठ में अपनी फिल्म की शुरुआत की, जिसमें बाद उन्होंने कैमियो किया था। 2003 में सिनेमो के फिल्म बागबान में दिखाई गई थी कि बस्ती और कहाँ हो तुम मुख्य भूमिका निभाए। उसे वर्षों में टेलीविज़न श्रृंखलाओं जैसी जैसे कोई नहीं में भी काम किया। 2004 में उन्हें सांची में किया गया था। सिनेमा में 2010 में release TV show Bigg Boss चार में एक प्रवृत्ति के रूप में अभिनय किया। सिनेमा एक कपूर की भारतीय शॉप अशोक प्रसिद्ध एक नई जिंदगी के सपने का 2013 में मुख्य भूमिका निभा रहे थे, जिस जिन जिसने उन्हें श्रेष्ठ अभिनेता के लिए इंडिया टेली अवार्ड और श्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए IT award drama लोकप्रिय के साथ अर्जित किया। 2018 में उन्होंने संजय सूरी अभिनेत्री माई बर्थडे सॉन्ग के साथ एक फिल्म निर्देशक के रूप में शुरुआत की। मॉडलिंग के जरिए उनके मुलाकात रा, राजलक्ष्मी खंडाविल से हुई। तला, तलाक से छह महीने पहले दोनों की शादी हुई थी। वह नसीफ जौहर के साथ रिश्ते में थे और उससे सगाई कर ली। सगाई टूटने से दो साल पहले तक चलती थी। चौबीस जनवरी 2011 को उन्होंने पूर्ण अभिनेत्री नीलम कोठारी से शादी की। शादी के उसके एक बेटे हैं। अमृता राव उन्होंने मनोविज्ञान के स्नातक किया है। वह सामान्यतः मुंबई में रहती है। उन्होंने अंग्रेजी, हिंदी, मराठी और कोंकणी भाषा में का ज्ञान है। अमृता ने अपना करियर मॉडलिंग से शुरुआत किया है। उसका मॉडलिंग की दुनिया में प्रदर्शन अचानक उसी समय हुआ जब अन्य मॉडलिंग में से सिर्फ उसे फॉवेरे फिल्म्स के स्क्रीन पर प्रचार करने के लिए चुना गया था। उस समय वह एक छात्रा थी। एक के बाद चौबीस महीने के भी कम समय से उन्होंने अधिक रेड फिल्म में काम किया था। इस तरह बेहद व्यक्तिगत जीवन होने के बाद भी वह कक्षा की प्रथम कोटि की छात्र थी। कबड्डी।
एड फ़िल्म में उनके शानदार अभिनय के बाद से उन्हें बॉलीवुड फ़िल्म में काम करने की प्रस्ताव आने लगे। उनकी पहली फ़िल्म थी अब के बरस सन 2002 में, जिनका निर्देशक राज कंवर ने किया था, लेकिन उसे खाते मिली में एक नए घोषित की फ़िल्म इश्क विश्क से जो जो सन 2003 में रिलीज़ हुई थी। सबसे बाद सन 2006 में मरती हूँ मैं हूँ ना तथा दीवाने, सन 2006 में शिकार, सन 2004 में प्यार मोहनत, सन 2006 में सबसे सबसे अधिक सफल हुई फ़िल्म का विवाह सन 2006 में निर्देशक सूरज बड़जात्या। यह फ़िल्म बेहद सफल फ़िल्म रही तथा भारतीय दर्शकों के साथ दुनिया के अन्य देशों में दर्शकों को भी पसंद आई। आलोकनाथ जन्म 10 जुलाई 1956 में भारतीय फ़िल्म चित्र अभिनेत्री है, जिनमें फ़िल्म सिनेमाओं में और टेलीविज़न में उनके काम के लिए जाना जाता है। उन्होंने सर रिचर्ड टर्नबुल द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ बयासी में अंग्रेज़ी और हिंदी फ़िल्म हिंदी गांधी के साथ अपना फ़िल्म की शुरुआत की थी, जिसमें उस वर्ष सर्वश्रेष्ठ चित्र के लिए अवकर आदमी को पुरस्कार जीता। वह सोप अशोक बुद्धियाद में दिखाई दिए, जिसमें दो उन्नीस सौ छप्पन में देश की तूफ़ान लाए दिया था। वह रिश्तों में भी हैं, जो उन्नीस सौ निन्यानवे में 2001 की प्रारंभिक हुई। वह सपना बाबुल के जैसे स्टार प्लस के धारावाहिक में दिखाई दिए। विदाई या मैं घर खे, घर खेल रहा हूँ और रिश्तों क्या कहलाता है। नाथ पर लेख अभिनय विनेदा नया द्वारा बालकात और 2018 में इंडिया मीटू आंदोलन के दौरान कई महिलाओं द्वारा यानी दुराचार का आरोप लगाया गया था और उन पर मुंबई पुलिस द्वारा बलात्कार का आरोप लगाया गया था। दिसंबर 2013 में आलोकनाथ द्वारा निभाया यह अपराधों पर आधारित छूट के लिए मिस्टर सुपरसन मॉडलिंग का एक्ट करने लगे और तेज से फैल गए। आलोकनाथ की जिज्ञासा मलता टुनटन पर आलोकनाथ की रुझान क्योंकि आलोकनाथ रचित पैदा करने वाले सामाजिक का विश्लोप करने के लिए एक टेस्ट की।
4 जनवरी 2014 को लोकप्रिय हुए। चुटकुलों के प्रतिक्रिया होते हुए अभिनय की स्वीकार किया कि वह उसमें से अधिकांश प्रसिद्ध करते थे। नाथ का जन्म 10 जुलाई उन्नीस सौ छप्पन में खंडगिया बिहार में हुआ था। नाथ के एक एक बहन विनीति मालिक है जो यह रिश्ता क्या कहलाता है में भवानी मुख्य भूमिका में जानी जाती हैं। अनुप खैर का जन्म 7 मार्च 1955 में शिमला में हुआ था। इसके पिता पुष्कर नाथ एक कश्मीरी पंडित थे। वह पौधों के क्लर्क थे। शिमला में प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद राष्ट्रीय नाटक विद्यालय में एडमिशन में शानदार रूप से की थी। उन्नीस सौ पंचानवे में अनुप खैर की शादी किरण खेर से हुई थी। अपने फिल्म करियर की शुरुआत अनुप खैर ने उन्नीस सौ बिरासी में गरम मसाला नामक फिल्म में की थी, लेकिन उन्नीस सौ चौरासी में आई शिकस्त उनकी पहली हिट फिल्म मानी जाता है। 2006 में अनुप खैर के एबीसी न्यूज़ डायरेक्ट भारतीय टीवी सीरियल में सुनाया, जो प्राचीन भारत में नौवीं सप्ताहिक के यात्रा पर वर्णन करता था। अमृता प्रकाश एक भारतीय अभिनेत्री हैं और मॉडल हैं। उन्होंने चार साल के उम्र में अपने अभिनय करियर की शुरुआत की और बॉलीवुड का मलयालम दोनों फिल्म में अभिनय किया। करियर की शुरुआत की और बॉलीवुड मलयालम दोनों फिल्म में अभिनय किया। तब से उन्हें Bollywood film, TV television, reality और फैशन शो में स्केल में देखा जाता है। वह आखिर बार सोनी टीवी पर प्रसिद्ध हो पटियाला बे पटियाला बेब्स में ईशा की भूमिका निभाते हुए दिखाई दे रही हैं। अमृता ने मुंबई विश्वविद्यालय में विज्ञान और व्यावसायिक प्रश्न में मॉडलिंग दिन प्राप्त किया था। अमृता ने अपने करियर की शुरुआत चार साल के उम्र में विज्ञापन से की थी। में इनकार करने पर भी बाहर बुलता है।
वह उसे सूचित करता है कि वह एकमात्र व्यक्ति है जिसमें पूनम की कमी कभी सहायक हुई थी। हालांकि शादी से दो दिन पहले मीशा के घर में आग लग जाता है। हालांकि पूनम समय से बाहर हो जाती है। उसे पता चलता है कि रजनी अभी भी अंदर है और उसे बचा लेती है, लेकिन एक प्रकृति के बुरे तरह से जल जाते हैं। डॉक्टर उसके पिता को बताते हैं कि ऐसे मामलों में परिवार भी अपने को इनकार करते हैं। पूनम का निवेदन और एक तस्वीर की वह घायल हो गई थी को सुनकर रजनी पछताते हुए राम को पता चलता है कि वह कितनी क्रूर है। पूनम भग भगत जी टूट के दिल प्रेम को सही कहते हैं क्योंकि वह रामरोध के लिए मधुपुर जाकर रहता है, जैसे कि वह उसके सर्जरी के अनुमति देने वाले छूट पर हस्ताक्षर करने करने वाला है। वह रोना शुरू कर देता है और ऐसे नहीं कर सकता। प्रेम आता है अपने चिट्ठियों को बावजूद पूनम से शादी करने से दिल्ली को बेहतरीन डॉक्टर को लाने के लिए धन यकीन करता है। वह उसके सर्जरी से पहले अनुपस्थित रूप से उसे शादी करता है। दिल्ली के डॉक्टर के मदद से अस्पताल पूनम की सर्जरी सफल पूर्ण करता है। बाद में पूनम और प्रेम प्रारंभिक रूप से शादीशुदा हैं और अपने नए जीवन के लिए घर जाते हैं। अपने शादी की रात में प्रेम पूनम को जले हुए कपड़े पहनने के पहले करता है। फिर फिल्म में एक किसी के साथ समाप्त होती है और उसके वैवाहिक जीवन की शुरुआत होती है। प्रेम को ठीक से बुलाता क्योंकि वह समारोह के लिए मधुपुर जा रहा है, जैसे कि वह उसके सर्जरी की अनुमति लेने वाली छूट पर हस्ताक्षर करने वाला है। वह रोना शुरू कर देता है और ऐसे ही नहीं करता। प्रेम आता है अपने चुटी चुटी के बाजू पूनम के शादी करने और दिल्ली से बेहतर डॉक्टर दिलाने के शुरुआत करता है। सुनील ने हिंदी सीरियलों समंदर में डेब्यू किया था। उन्नीस सौ छप्पन में वह दूरदर्शन में ए माउथफुल ऑफ स्क्रीन पे अशोक माथुर के रूप में दिखाए गए थे। उन्हें शाइन गेट उन्नीस सौ अड़सठ में अपनी फिल्म की शुरुआत की, जिसमें बाद उन्होंने कैमियो किया था। 2003 में सिनेमो के फिल्म बागबान में दिखाई गई थी कि बस्ती और कहाँ हो तुम मुख्य भूमिका निभाए। उसे वर्षों में टेलीविज़न श्रृंखलाओं जैसी जैसे कोई नहीं में भी काम किया। 2004 में उन्हें सांची में किया गया था। सिनेमा में 2010 में release TV show Bigg Boss चार में एक प्रवृत्ति के रूप में अभिनय किया। सिनेमा एक कपूर की भारतीय शॉप अशोक प्रसिद्ध एक नई जिंदगी के सपने का 2013 में मुख्य भूमिका निभा रहे थे, जिस जिन जिसने उन्हें श्रेष्ठ अभिनेता के लिए इंडिया टेली अवार्ड और श्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए IT award drama लोकप्रिय के साथ अर्जित किया। 2018 में उन्होंने संजय सूरी अभिनेत्री माई बर्थडे सॉन्ग के साथ एक फिल्म निर्देशक के रूप में शुरुआत की। मॉडलिंग के जरिए उनके मुलाकात रा, राजलक्ष्मी खंडाविल से हुई। तला, तलाक से छह महीने पहले दोनों की शादी हुई थी। वह नसीफ जौहर के साथ रिश्ते में थे और उससे सगाई कर ली। सगाई टूटने से दो साल पहले तक चलती थी। चौबीस जनवरी 2011 को उन्होंने पूर्ण अभिनेत्री नीलम कोठारी से शादी की। शादी के उसके एक बेटे हैं। अमृता राव उन्होंने मनोविज्ञान के स्नातक किया है। वह सामान्यतः मुंबई में रहती है। उन्होंने अंग्रेजी, हिंदी, मराठी और कोंकणी भाषा में का ज्ञान है। अमृता ने अपना करियर मॉडलिंग से शुरुआत किया है। उसका मॉडलिंग की दुनिया में प्रदर्शन अचानक उसे समय हुआ जब अन्य मॉडलिंग में से सिर्फ उसे फॉवेरे फिल्म्स के स्क्रीन पर प्रचार करने के लिए चुना गया था। उस समय वह एक छात्रा थी। एक के बाद 24 महीने के भी कम समय से उन्होंने अधिक रेड फिल्म में काम किया था। इस तरह बेहद व्यक्तिगत जीवन होने के बाद भी वह कक्षा की प्रथम कोटि की छात्र थी। कबड्डी एड फ़िल्म में उनके शानदार अभिनय के बाद से उन्हें बॉलीवुड फ़िल्म में काम करने की प्रस्ताव आने लगे। उनकी पहली फ़िल्म थी अब के बरस सन 2002 में, जिनका निर्देशक राज कंवर ने किया था, लेकिन उसे खाते मिली में एक नए घोषित की फ़िल्म इश्क विश्क से जो जो सन 2003 में रिलीज़ हुई थी। सबसे बाद सन 2006 में मरती हूँ मैं हूँ ना तथा दीवाने, सन 2006 में शिकार, सन 2004 में प्यार मोहनत, सन 2006 में सबसे सबसे अधिक सफल हुई फ़िल्म का विवाह सन 2006 में निर्देशक सूरज बड़जात्या। यह फ़िल्म बेहद सफल फ़िल्म रही तथा भारतीय दर्शकों के साथ दुनिया के अन्य देशों में दर्शकों को भी पसंद आई। आलोकनाथ जन्म 10 जुलाई 1956 में भारतीय फ़िल्म चित्र अभिनेत्री है, जिनमें फ़िल्म सिनेमाओं में और टेलीविज़न में उनके काम के लिए जाना जाता है। उन्होंने सर रिचर्ड टर्नबुल द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ बयासी में अंग्रेज़ी और हिंदी फ़िल्म हिंदी गांधी के साथ अपना फ़िल्म की शुरुआत की थी, जिसमें उस वर्ष श्रेष्ठ चित्र के लिए अवकर आदमी को पुरस्कार जीता। वह सोप अशोक बुद्धियाद में दिखाई दिए, जिसमें दो उन्नीस सौ छप्पन में देश की तूफ़ान लाए दिया था। वह रिश्तों में भी हैं, जो उन्नीस सौ निन्यानवे में 2001 की पारिवारिक हुई। वह सपना बाबुल के जैसे स्टार प्लस के धारावाहिक में दिखाई दिए। विदाई या मैं घर खे घर खेल रहा हूँ और रिश्तों क्या कहलाता है। पर लेख अभिनय विनोद नया द्वारा बालकात और 2018 में इंडिया मीटू आंदोलन के दौरान कई महिलाओं द्वारा यानी दुराचार का आरोप लगाया गया था और उन पर मुंबई पुलिस द्वारा बलात्कार का आरोप लगाया गया था। दिसंबर 2013 में आलोकनाथ द्वारा निभाया यह अपराधों पर आधारित छूट के लिए मिस्टर सुपरसन मॉडलिंग का एक्ट करने लगे और तेज से फैल गए। आलोकनाथ की जिज्ञासा मलता टुनटन पर आलोकनाथ की रुझान क्योंकि आलोकनाथ रचित पैदा करने वाले सामाजिक का विश्लोप करने के लिए एक टेस्ट की 4 जनवरी 2014 को लोकप्रिय हुए। चुटकुलों के प्रतिक्रिया होते हुए अभिनय की स्वीकार किया। शादी का प्रस्ताव लेते हैं। हरी हरीश प्रस्ताव पर उनके राय लेता है। झिझक प्रेम को लगता है कि उसे पहले अपने करियर पर ध्यान देना की जरूरी है। हरीश फैसला लेने से पहले उसे पूनम से मिलने के लिए मना लेता है। प्रेम सहमत है। वे मीशा को मिलने जाते हैं और उसमें पूनम को परिचित करके प्रेम और पूनम तुरंत एक दूसरे से परित आकृष्ट हो जाते हैं। शादी के लिए राजी हो जाते हैं और सगाई कर लेते हैं। कृष्णकांत वाजपेयी को सोनम सवेरम में अपने ग्रंथकाली स्थान पर अभिनय करते हैं ताकि प्रेम और पूनम एक दूसरे को बेहतर तरीके से जान सके। दोनों अपने जीवन से सबसे जा, जादू और रोमांटिक दौर से गुजरते हैं। प्रेम में बढ़ने लगी और जुड़ जुड़ जाते हैं। बाद में हरीश और उसका परिवार तुरंत एक व्यवसायिक बैठक में भाग लेने के लिए घर लौटता है। पूनम और प्रेम टेलीफोन और पत्र के माध्यम से संवाद करने करते हैं। प्रेम व्यवसायिक और शामिल हो जाता है और जापान में एक आवश्यक परियोजना पर काम करता है। लौटने पर परिवार पूनम को एक आश्चर्य के रूप में ले आते हैं और पूनम की पहली यात्रा और प्रेम को सफल व्यवसायिक और पूनम की पहली यात्रा और प्रेम का सफल व्यक्त उदाहरण में सामान्य में एक वस्त्र आयोजित किया गया था। वास्तव और दौरान क्राविदित और ईश्वर राम अपने कमरे में छिप जाते हैं। कृष्णकांत उसके पता है कि अपने गुस्से में उसका सम्मान करता है और राम के प्यार को जीतने के लिए अपने पूरे जीवन की प्रयासों में बा, बावजूद पूनम को स्वीकार करने में इनकार करने पर भी बाहर बोलता है। वह उसे सूचित करता है कि वह एकमात्र व्यक्ति है जिसमें पूनम की कमी कभी सहायक हुई थी। हालाँकि शादी से दो दिन पहले मीशा के घर में आग लग जाता है। हालांकि पूनम समय से बाहर हो जाती है। उसे पता चलता है कि रजनी अभी भी अंदर है और उसे बचा लेती है, लेकिन एक प्रकृति के बुरे तरह से जल जाते हैं। डॉक्टर उसके पिता को बताते हैं कि ऐसे मामलों में परिवार भी अपने को इनकार करते हैं। पूनम का निवेदन और एक तस्वीर की वह घायल हो गई थी को सुनकर रजनी पछताते हुए राम को पता चलता है कि वह कितनी क्रूर है। पूनम भग भगत जी टूट के दिल प्रेम को सही कहते हैं क्योंकि वह रामरोध के लिए मधुपुर जाकर रहता है, जैसे कि वह उसके सर्जरी के अनुमति देने वाले छूट पर हस्ताक्षर करने करने वाला है। वह रोना शुरू कर देता है और ऐसे नहीं कर सकता। प्रेम आता है अपने चिट्ठियों को बावजूद पूनम से शादी करने से दिल्ली को बेहतरीन डॉक्टर को लाने के लिए ढंग यकीन करता है। वह उसके सर्जरी से पहले अनुपस्थित रूप से उसे शादी करता है। दिल्ली के डॉक्टर के मदद से अस्पताल पूनम की सर्जरी सफल पूर्ण करता है। बाद में पूनम और प्रेम पारिवारिक रूप से शादीशुदा हैं और अपने नए जीवन के लिए घर जाते हैं। अपने शादी की रात में प्रेम पूनम को जले हुए कपड़े पहनने के पहले करता है। फिर फिल्म में एक किसी के साथ समाप्त होती है और उसके वैवाहिक जीवन की शुरुआत होती है। प्रेम को ठीक से बुलाता क्योंकि वह समारोह के लिए मधुपुर जा रहा है, जैसे कि वह उसके सर्जरी की अनुमति लेने वाली छूट पर हस्ताक्षर करने वाला है। वह रोना शुरू कर देता है और ऐसे ही नहीं करता। प्रेम आता है अपने चुटी चुटी के बाजू पूनम के शादी करने और दिल्ली से बेहतर डॉक्टर दिलाने के शुरुआत करता है। सुनील ने हिंदी सीरियलों समंदर में डुई किया था। उन्नीस सौ छप्पन में वह दूरदर्शन में ए माउथफुल ऑफ स्क्रीन पे अशोक माथुर के रूप में दिखाए गए थे। उन्हें शाइन गेट उन्नीस सौ अड़सठ में अपनी फिल्म की शुरुआत की, जिसमें बाद उन्होंने कैमियो किया था। 2003 में सिनेमो के फिल्म बागबान में दिखाई गई थी कि बस्ती और कहाँ हो मुख्य भूमिका निभाए। उसे वर्षों में टेलीविज़न श्रृंखलाओं जैसी जैसे कोई नहीं में भी काम किया। 2004 में उन्हें सांची में किया गया था। सिनेमा में 2010 में release TV show Bigg Boss चार में एक प्रावृत्ति के रूप में अभिनय किया। सिनेमा एक कपूर की भारतीय शॉप अशोक प्रसिद्ध एक नई ज़िंदगी के सपने का 2013 में मुख्य भूमिका निभा रहे थे। जिस जिन जिसने उन्हें श्रेष्ठ अभिनेता के लिए इंडिया टेली अवार्ड और श्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए IT award drama लोकप्रिय के साथ अर्जित किया। 2018 में उन्होंने संजय सूरी अभिनेत्री माई बर्थडे सॉन्ग के साथ एक फ़िल्म निर्देशक के रूप में शुरुआत की। मॉडलिंग के ज़रिए उनके मुलाकात रा, राजलक्ष्मी खंडाविल से हुई। तला, तलाक से छह महीने पहले दोनों की शादी हुई थी। वह नसीफ जौहर के साथ रिश्ते में थे और उससे सगाई कर ली। सगाई टूटने से दो साल पहले तक चलती थी। चौबीस जनवरी 2011 को उन्होंने पूर्ण अभिनेत्री नीलम कोठारी से शादी की। शादी के उसके एक बेटे हैं। अमृता राव उन्होंने मनोविज्ञान के स्नातक किया है। वह सामान्यतः मुंबई में रहती है। उन्होंने अंग्रेज़ी, हिंदी, मराठी और कोंकणी भाषा में का ज्ञान है। अमृता ने अपना करियर मॉडलिंग से शुरुआत किया है। उसका मॉडलिंग की दुनिया में प्रदर्शन अचानक उसी समय हुआ जब अन्य मॉडलिंग में से सिर्फ़ उसे फॉवेरे फिल्म्स के स्क्रीन पर प्रचार के करने के लिए चुना गया था। उस समय वह एक छात्रा थी। एक के बाद चौबीस महीने के भी कम समय से उन्होंने अधिक रेड फ़िल्म में काम किया था। इस तरह बेहद व्यक्तिगत जीवन होने के बाद भी वह कक्षा की प्रथम कोटि की छात्र थी। बड़ी एड फ़िल्म में उनके शानदार अभिनय के बाद से उन्हें बॉलीवुड फ़िल्म में काम करने की प्रस्ताव आने लगे। उनकी पहली फ़िल्म थी अब के बरस सन 2002 में, जिनका निर्देशक राज कंवर ने किया था, लेकिन उसे खाते मिली में एक नए घोषित की फ़िल्म इश्क विश्क से जो जो सन 2003 में रिलीज हुई थी। सबसे बाद सन 2006 में मरती हूँ मैं हूँ ना तथा दीवाने, सन 2006 में शिकार, सन 2004 में प्यार मेहनत, सन 2006 में सबसे सबसे अधिक सफल हुई फिल्म का विवाह सन 2006 में निर्देशक सूरज बड़जात्या। यह फिल्म बेहद सफल फिल्म रही तथा भारतीय दर्शकों के साथ दुनिया के अन्य देशों में दर्शकों को भी पसंद आई। आलोकनाथ जन्म 10 जुलाई 1956 में भारतीय फिल्म चित्र अभिनेत्री है, जिनमें फिल्म सिनेमाओं में और टेलीविज़न में उनके काम के लिए जाना जाता है। उन्होंने सर रिचर्ड टर्नबो द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ बयासी में अंग्रेजी और हिंदी फिल्म हिंदी गांधी के साथ अपना फिल्म की शुरुआत की थी, जिसमें उस वर्ष श्रेष्ठ चित्र के लिए अवकर आदमी को पुरस्कार जीता। वह सोप अशोक बुद्धियाद में दिखाई दिए, जिसमें दो उन्नीस सौ छप्पन में देश की तूफान लाए दिया था। वह रिश्तों में भी है, जो उन्नीस सौ निन्यानवे में 2001 की प्रारंभिक हुई। वह सपना बाबुल के जैसे स्टार प्लस के धारावाहिक में दिखाई दिए। विदाई या मैं घर खे घर खेल रहा हूँ और रिश्तों क्या कहलाता है। पर लेख अभिनय विनोद नायर द्वारा बालिका और 2018 में इंडिया मीटू आंदोलन के दौरान कई महिलाओं द्वारा यानी दुराचार का आरोप लगाया गया था और उन पर मुंबई पुलिस द्वारा बलात्कार का आरोप लगाया गया था। दिसंबर 2013 में आलोकनाथ द्वारा निभाया यह अपराधों पर आधारित छूट गीत के लिए मिस्टर सुपर मॉडलिंग का एक्ट करने लगे और तेज से फैल गए। आलोकनाथ की जिज्ञासा मलता टुनटुन पर आलोकनाथ की रुझान क्योंकि आलोकनाथ रचित पैदा करने वाले सामाजिक का विश्लेषण करने के लिए एक टेस्ट स्कीम चार जनवरी 2014 को लोकप्रिय हुए।
चुटकुलों के प्रतिक्रिया होते हुए अभिनय की स्वीकार किया कि वह उसमें से अधिकांश प्रसिद्ध करते थे। नाथ का जन्म 10 जुलाई उन्नीस सौ छप्पन में खंडगिया, बिहार में हुआ था। नाथ के एक एक बहन विनीति मालिक है, जो यह रिश्ता क्या कहलाता है में भवानी मुख्य भूमिका में जानी जाती हैं। अनुप खैर का जन्म 7 मार्च 1955 में शिमला में हुआ था। इसके पिता पुष्कर नाथ एक कश्मीरी पंडित थे। वह पौधों के क्लर्क थे। शिमला में प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद राष्ट्रीय नाटक विद्यालय में एडमिशन में शानदार रूप से की थी। उन्नीस सौ पंचानवे में अनुप खैर की शादी किरण खेर से हुई थी। अपने फिल्म करियर की शुरुआत अनुप खैर ने उन्नीस सौ बिरासी में गरम मसाला नामक फिल्म में की थी, लेकिन उन्नीस सौ चौरासी में आई शिकस्त उनकी पहली हिट फिल्म मानी जाता है। 2006 में अनुप खैर के एबीसी न्यूज़ डायरेक्ट भारतीय टीवी सीरियल में सुनाया, जो प्राचीन भारत में नौवीं सप्ताहिक के यात्रा पर वर्णन करता था। अमृता प्रकाश एक भारतीय अभिनेत्री हैं और मॉडल हैं। उन्होंने चार साल के उम्र में अपने अभिनय करियर की शुरुआत की और बॉलीवुड का मलयालम दोनों फिल्म में अभिनय किया। करियर की शुरुआत की और बॉलीवुड मलयालम दोनों फिल्म में अभिनय किया। तब से उन्हें Bollywood film, TV television, release और फैशन शो में स्केल में देखा जाता है। वह आखिर बार सोनी टीवी पर प्रसिद्ध हो पटियाला बे पटियाला बेब्स में ईशा की भूमिका निभाते हुए दिखाई दे रही हैं। अमृता ने मुंबई विश्वविद्यालय में विज्ञान और व्यावसायिक फैसला लेने से पहले उसे पूनम से मिलने के लिए मना लेता है। प्रेम सहमत है। वे मीशा को मिलने जाते हैं और उसमें पूनम को परिचित करके प्रेम और पूनम तुरंत एक दूसरे से आकृष्ट हो जाते हैं, शादी के लिए राजी हो जाते हैं और सगाई कर लेते हैं।
कृष्णकांत बाजपेयी को सोनम सवेरम में अपने ग्रंथकाली स्थान पर अभिनय करते हैं ताकि प्रेम और पूनम एक दूसरे को बेहतर तरीके से जान सके। दोनों अपने जीवन से सबसे जादू और रोमांटिक दौर से गुजरते हैं। प्रेम में बढ़ने लगी और जुड़ जुड़ जाते हैं। बाद में हरीश और उसका परिवार तुरंत एक व्यवसायिक बैठक में भाग लेने के लिए घर लौटता है। पूनम और प्रेम टेलीफोन और पत्र के माध्यम से संवाद करने करते हैं। प्रेम व्यवसायिक और शामिल हो जाता है और जापान में एक आवश्यक परियोजना पर काम करता है। लौटने पर परिवार पूनम को एक आश्चर्य के रूप में ले आते हैं और पूनम की पहली यात्रा और प्रेम को सफल व्यवसायिक और पूनम की पहली यात्रा और प्रेम का सफल व्यक्त उदाहरण में सामान्य में एक व्यवस्था आयोजित किया गया था। वास्तव और दौरान क्राविदित और ईश्वर राम अपने कमरे में छिप जाते हैं। कृष्णकांत उसके पता है कि अपने गुस्से में उसका सम्मान करता है और राम के प्यार को जीतने के लिए अपने पूरे जीवन की प्रयासों में बा, बावजूद पूनम को स्वीकार करने में इनकार करने पर भी बाहर बोलता है। वह उसे सूचित करता है कि वह एकमात्र व्यक्ति है जिसमें पूनम की कमी कभी सहायक हुई थी। हालाँकि शादी से दो दिन पहले मीशा के घर में आग लग जाता है। हालाँकि पूनम समय से बाहर हो जाती है। उसे पता चलता है कि रजनी अभी भी अंदर है और उसे बचा लेती है, लेकिन एक प्रकृति के बुरे तरह से जल जाते हैं। डॉक्टर उसके पिता को बताते हैं कि ऐसे मामलों में परिवार भी अपने को इनकार करते हैं। पूनम का निवेदन और एक तस्वीर की वह घायल हो गई थी को सुनकर रजनी पछताते हुए राम को पता चलता है कि वह कितनी क्रूर है। पूनम भग भगत जी टूट के दिल प्रेम को सही कहते हैं, क्योंकि वह रामरोध के लिए मधुरपुर जाकर रहता है, जैसे कि वह उसके सर्जरी के अनुमति देने वाले छूट पर हस्ताक्षर करने करने वाला है। वह रोना शुरू कर देता है और ऐसे नहीं कर सकता। प्रेम आता है अपने चिट्ठियों को बावजूद पूनम से शादी करने से दिल्ली को बेहतरीन डॉक्टर को लाने के लिए धन स्क्रीन करता है। वह उसके सर्जरी से पहले अनुपस्थित रूप से उसे शादी करता है। दिल्ली के डॉक्टर के मदद से अस्पताल पूनम की सर्जरी सफल पूर्ण करता है। बाद में पूनम और प्रेम प्रारंभिक रूप से शादीशुदा हैं और अपने नए जीवन के लिए घर जाते हैं। अपने शादी की रात में प्रेम पूनम को जले हुए कपड़े पहनने के पहले करता है। फिर फिल्म में एक किसी के साथ समाप्त होती है और उसके वैवाहिक जीवन की शुरुआत होती है। प्रेम को ठीक से बुलाता क्योंकि वह समारोह के लिए मधुपुर जा रहा है, जैसे कि वह उसके सर्जरी की अनुमति लेने वाली छूट पर हस्ताक्षर करने वाला है। वह रोना शुरू कर देता है और ऐसे ही नहीं करता। प्रेम आता है अपने चुटी चुटी के बाजू पूनम के शादी करने और दिल्ली से बेहतर डॉक्टर लाने के शुरुआत करता है। सुनील ने हिंदी सीरियलों समंदर में डुई किया था। उन्नीस सौ छप्पन में वह दूरदर्शन में ए माउथफुल ऑफ स्क्रीन पे अशोक माथुर के रूप में दिखाए गए थे। उन्हें शाइन गेट उन्नीस सौ अड़सठ में अपनी फिल्म की शुरुआत की, जिसमें बाद उन्होंने कैमियो किया था। 2003 में सिनेमो के फिल्म बागबान में दिखाई गई थी कि बस्ती और कहाँ हो तुम मुख्य भूमिका निभाए। उसे वर्षों में टेलीविज़न श्रृंखलाओं जैसी जैसे कोई नहीं में भी काम किया। 2004 में उन्हें सांची में किया गया था। सिनेमा में 2010 में release TV show Bigg Boss चार में एक प्रवृत्ति के रूप में अभिनय किया। सिनेमा एक कपूर की भारतीय शॉप अशोक प्रसिद्ध एक नई ज़िंदगी के सपने का 2013 में मुख्य भूमिका निभा रहे थे, जिस जिन जिसने उन्हें श्रेष्ठ अभिनेता के लिए इंडिया टेली अवार्ड और श्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए IT award drama लोकप्रिय के साथ अर्जित किया। 2018 में उन्होंने संजय सूरी अभिनेत्री माई बर्थडे सॉन्ग के साथ एक फिल्म निर्देशक के रूप में शुरुआत की।
मॉडलिंग के ज़रिए उनके मुलाकात रा, राजलक्ष्मी खंडाविल से हुई। तला, तलाक से छह महीने पहले दोनों की शादी हुई थी। वह नसीफ जौहर के साथ रिश्ते में थे और उससे सगाई कर ली। सगाई टूटने से दो साल पहले तक चलती थी। चौबीस जनवरी 2011 को उन्होंने पूर्ण अभिनेत्री नीलम कोठारी से शादी की। शादी के उसके एक बेटे हैं। अमृता राव उन्होंने मनोविज्ञान के स्नातक किया है। वह सामान्यतः मुंबई में रहती है। उन्होंने अंग्रेज़ी, हिंदी, मराठी और कोंकणी भाषा में का ज्ञान है। अमृता ने अपना करियर मॉडलिंग से शुरुआत किया है। उसका मॉडलिंग की दुनिया में प्रदर्शन अचानक उसी समय हुआ जब अन्य मॉडलिंग में से सिर्फ़ उसे फॉवेरे फिल्म्स के स्क्रीन पर प्रचार के करने के लिए चुना गया था। उस समय वह एक छात्रा थी। एक के बाद 24 महीने के भी कम समय से उन्होंने अधिक रेड फ़िल्म में काम किया था। इस तरह बेहद व्यक्तिगत जीवन होने के बाद भी वह कक्षा की प्रथम कोटि की छात्र थी। बड़ी एड फ़िल्म में उनके शानदार अभिनय के बाद से उन्हें बॉलीवुड फ़िल्म में काम करने की प्रस्ताव आने लगे। उनकी पहली फ़िल्म थी अब के बरस सन 2002 में, जिनका निर्देशक राज कंवर ने किया था, लेकिन उसे खाते मिली में एक नए घोषित की फ़िल्म इश्क विश्क से जो जो सन 2003 में रिलीज़ हुई थी। सबसे बाद सन 2006 में मरती हूँ मैं हूँ ना तथा दीवाने, सन 2006 में शिकार, सन 2004 में प्यार मोहनत, सन 2006 में सबसे सबसे अधिक सफल हुई फ़िल्म का विवाह सन 2006 में निर्देशक सूरज बड़जात्या। यह फ़िल्म बेहद सफल फ़िल्म रही तथा भारतीय दर्शकों के साथ दुनिया के अन्य देशों में दर्शकों को भी पसंद आई। आलोकनाथ जन्म 10 जुलाई 1956 में भारतीय फ़िल्म चित्र अभिनेत्री है, जिनमें फ़िल्म सिनेमाओं में और टेलीविज़न में उनके काम के लिए जाना जाता है। उन्होंने सर रिचर्ड टर्नबो द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ बयासी में अंग्रेजी और हिंदी फिल्म हिंदी गांधी के साथ अपना फिल्म की शुरुआत की थी, जिसमें उस वर्ष श्रेष्ठ चित्र के लिए अवकर आदमी को पुरस्कार जीता। वह सोप अशोक बुद्धियाद में दिखाई दिए, जिसमें दो उन्नीस सौ छप्पन में देश की तूफान लाए दिया था। वह रिश्तों में भी हैं, जो उन्नीस सौ निन्यानवे में दो हज़ार एक की पारिवारिक हुई। वह सपना बाबुल के जैसे स्टार प्लस के धारावाहिक में दिखाई दिए। विदाई या मैं घर खे घर खेल रहा हूँ और रिश्तों क्या कहलाता है। नाथ पर लेख अभिनय विनेदा नया द्वारा बालिका और 2018 में इंडिया मीटू आंदोलन के दौरान कई महिलाओं द्वारा यानी दुराचार का आरोप लगाया गया था और उन पर मुंबई पुलिस द्वारा बलात्कार का आरोप लगाया गया था। दिसंबर 2013 में आलोकनाथ द्वारा निभाया यह अपराधों पर आधारित छूटकीत के लिए मिस्टर सुपर मॉडलिंग का एक्ट करने लगे और तेज से फैल गए। आलोकनाथ की जिज्ञासा मलता टुनटन पर आलोकनाथ की रुझान क्योंकि आलोकनाथ रचित पैदा करने वाले सामाजिक का विश्लेषण करने के लिए एक टेस्ट की चार जनवरी 2014 को लोकप्रिय हुए। चुटकुलों के प्रतिक्रिया होते हुए अभिनय की स्वीकार किया कि वह उसमें से अधिकांश प्रसिद्ध करते थे। नाथ का जन्म 10 जुलाई उन्नीस सौ छप्पन में खंडगिया बिहार में हुआ था। नाथ के एक एक बहन विनीति मलिक है जो यह रिश्ता क्या कहलाता है में भवानी मुख्य भूमिका में जानी जाती हैं। अनुपम खेर का जन्म 7 मार्च 1955 में शिमला में हुआ था। इसके पिता पुष्कर नाथ एक कश्मीरी पंडित थे। वह पौधों के क्लर्क थे। शिमला में प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद राष्ट्रीय नाटक विद्यालय में एडमिशन में शानदार रूप से की थी। उन्नीस सौ पंचानवे में अनुपम खेर की शादी किरण खेर से हुई थी। अपने फिल्म करियर की शुरुआत अनुपम खेर ने उन्नीस सौ बिरासी में गरम मसाला नामक फ़िल्म में की थी, लेकिन उन्नीस सौ चौरासी में आई शिकस्त उनकी पहली हिट फ़िल्म मानी जाता है। 2006 में अनुप खैर के एबीसी न्यूज़ डायरेक्ट भारतीय टीवी सीरियल में सुनाया, जो प्राचीन भारत में नौवीं शताब्दी के यात्रा पर वर्णन करता था। अमृता प्रकाश एक भारतीय अभिनेत्री हैं और मॉडल हैं। उन्होंने चार साल के उम्र में अपने अभिनय करियर की शुरुआत की और बॉलीवुड का मलयालम दोनों फ़िल्म में अभिनय किया। करियर की शुरुआत की और बॉलीवुड मलयालम दोनों फ़िल्म में अभिनय किया। तब से उन्हें Bollywood film, TV television, release और फ़ैशन शो में स्केल में देखा जाता है। वह आखिर बार सोनी टीवी पर प्रसिद्ध हो पटियाला बे, पटियाला बेब्स में ईशा की भूमिका निभाते हुए दिखाई दे रही हैं। अमृता की मृत्यु बचपन में हो जा, हो गई थी और तब उसके उस चाचा कृष्णकांत ने उसके जीवन में एक पिता का कमी को पूरा कर दिया। हालाँकि उसके पत्नी रमा ईर्ष्या करती है कि और पूनम को स्वीकार करने में असमर्थ है। इसके परिवृत कि उसके अपनी छोटी रजीना का रंग सांवला है और पूनम से कम सुंदर है। उसके बावजूद रजीना के पूनम के बीच नज़दीकियाँ बढ़ती है और खुद को बहन मानती है। नई दिल्ली में एक प्रसिद्ध व्यापारी हरिश्चंद्र बाबाजी के दो बेटे हैं, विवाहित सुनील और शाहिद और सुरक्षित प्रेम। पूनम का सरल और सनोहर व्यवहार भगत एक चौधरी और कृष्णकांत के दोस्त को प्रभावित करता है, जो प्रेम के लिए उसके शादी का प्रस्ताव लेते हैं। हरी हरीश प्रस्ताव पर उनके राय लेता है। झिझक प्रेम को लगता है कि उसे पहले अपने करियर पर ध्यान देना की ज़रूरी है। हरीश फैसला लेने से पहले उसे पूनम से मिलने के लिए मना लेता है। प्रेम सहमत है। वे मिशा को मिलने जाते हैं और उसमें पूनम को परिचित करके प्रेम और पूनम तुरंत एक दूसरे से परित आकृष्ट हो जाते हैं, शादी के लिए राजी हो जाते हैं और सगाई कर लेते हैं। कृष्णकांत वाजपेयी को सोनम सवेरम में अपने ग्रंथकाली स्थान पर अभिनय करते हैं ताकि प्रेम और पूनम एक दूसरे को बेहतर तरीके से जान सके। दोनों अपने जीवन से सबसे जा, जादू और रोमांटिक दौर से गुजरते हैं। प्रेम में बढ़ने लगी और जुड़ जुड़ जाते हैं। बाद में हरीश और उसका परिवार तुरंत एक व्यवसायिक बैठक में भाग लेने के लिए घर लौटता है। पूनम और प्रेम टेलीफोन और पत्र के माध्यम से संवाद करने करते हैं। प्रेम व्यवसायिक और शामिल हो जाता है और जापान में एक आवश्यक परियोजना पर काम करता है। लौटने पर परिवार पूनम को एक आश्रय के रूप में ले आते हैं और पूनम की पहली यात्रा और प्रेम को सफल व्यवसायिक और पूनम की पहली यात्रा और प्रेम का सफल व्यक्त उदाहरण में सामान्य में एक व्यवस्था आयोजित किया गया था। वास्तव और दौरान क्राविदित और ईश्वर राम अपने कमरे में छिप जाते हैं। कृष्णकांत उसके पता है कि अपने गुस्से में उसका सम्मान करता है और राम के प्यार को जीतने के लिए अपने पूरे जीवन की प्रयासों में बा, बावजूद पूनम को स्वीकार करने में इनकार करने पर भी बाहर बोलता है। वह उसे सूचित करता है कि वह एकमात्र व्यक्ति है जिसमें पूनम की कमी कभी सहायक हुई थी। हालाँकि शादी से दो दिन पहले मीशा के घर में आग लग जाता है। हालाँकि पूनम समय से बाहर हो जाती है। उसे पता चलता है कि रजनी अभी भी अंदर है और उसे बचा लेती है, लेकिन एक प्रकृति के बुरे तरह से जल जाते हैं। डॉक्टर उसके पिता को बताते हैं कि ऐसे मामलों में परिवार भी अपने को इनकार करते हैं। पूनम का निवेदन और एक तस्वीर की वह घायल हो गई थी को सुनकर रजनी पछताते हुए राम को पता चलता है कि वह कितनी क्रूर है। पूनम भग भगत जी टूट के दिल प्रेम को सही कहते हैं क्योंकि वह रामरोध के लिए मधुरपुर जाकर रहता है, जैसे कि वह उसके सर्जरी के अनुमति देने वाले छूट पर हस्ताक्षर करने करने वाला है।
वह रोना शुरू कर देता है और ऐसे नहीं कर सकता। प्रेम आता है अपने चिट्ठियों को बावजूद पूनम से शादी करने से दिल्ली को बेहतरीन डॉक्टर को लाने के लिए धन यकीन करता है। वह उसके सर्जरी से पहले अनुपस्थित रूप से उसे शादी करता है। दिल्ली के डॉक्टर के मदद से अस्पताल पूनम की सर्जरी सफल पूर्ण करता है। बाद में पूनम और प्रेम पारिवारिक रूप से शादीशुदा हैं और अपने नए जीवन के लिए घर जाते हैं। अपने शादी की रात में प्रेम पूनम को जले हुए कपड़े पहनने के पहले करता है। फिर फिल्म में एक किसी के साथ समाप्त होती है और उसके वैवाहिक जीवन की शुरुआत होती है। प्रेम को ठीक से बुलाता क्योंकि वह समारोह के लिए मधुपुर जा रहा है, जैसे कि वह उसके सर्जरी की अनुमति लेने वाली छूट पर हस्ताक्षर करने वाला है। वह रोना शुरू कर देता है और ऐसे ही नहीं करता। प्रेम आता है अपने चुटी चुटी के बाजू पूनम के शादी करने और दिल्ली से बेहतर डॉक्टर लाने के शुरुआत करता है। सुनील ने हिंदी सीरियलों समंदर में डुई किया था। उन्नीस सौ छप्पन में वह दूरदर्शन में ए माउथफुल ऑफ स्क्रीन पे अशोक माथुर के रूप में दिखाए गए थे। उन्हें शाइन गेट उन्नीस सौ अड़सठ में अपनी फिल्म की शुरुआत की, जिसमें बाद उन्होंने कैमियो किया था। 2003 में सिनेमो के फिल्म बागबान में दिखाई गई थी कि बस्ती और कहाँ हो तुम मुख्य भूमिका निभाए। उसे वर्षों में टेलीविज़न श्रृंखलाओं जैसी जैसे कोई नहीं में भी काम किया। 2004 में उन्हें सांची में किया गया था। सिनेमा में 2010 में release TV show Bigg Boss चार में एक प्रवृत्ति के रूप में अभिनय किया। सिनेमा एक कपूर की भारतीय शॉप अशोक प्रसिद्ध एक नई ज़िंदगी के सपने का 2013 में मुख्य भूमिका निभा रहे थे, जिस जिन जिसने उन्हें श्रेष्ठ अभिनेता के लिए इंडिया टेली अवार्ड और श्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए IT award drama लोकप्रिय के साथ अर्जित किया। 2018 में उन्होंने संजय सूरी अभिनेत्री माई बर्थडे सॉन्ग के साथ एक फिल्म निर्देशक के रूप में शुरुआत की।
मॉडलिंग के ज़रिए उनके मुलाकात रा, राजलक्ष्मी खंडाविल से हुई। तला, तलाक से छह महीने पहले दोनों की शादी हुई थी। वह नसीफ जौहर के साथ रिश्ते में थे और उससे सगाई कर ली। सगाई टूटने से दो साल पहले तक चलती थी। चौबीस जनवरी 2011 को उन्होंने पूर्ण अभिनेत्री नीलम कोठारी से शादी की। शादी के उसके एक बेटे हैं। अमृता राव उन्होंने मनोविज्ञान के स्नातक किया है। वह सामान्यतः मुंबई में रहती है। उन्होंने अंग्रेज़ी, हिंदी, मराठी और कोंकणी भाषा में का ज्ञान है। अमृता ने अपना करियर मॉडलिंग से शुरुआत किया है। उसका मॉडलिंग की दुनिया में प्रदर्शन अचानक उसी समय हुआ जब अन्य मॉडलिंग में से सिर्फ़ उसे फवेरे फिल्म्स के स्क्रीन पर प्रचार करने के लिए चुना गया था। उस समय वह एक छात्रा थी। एक के बाद 24 महीने के भी कम समय से उन्होंने अधिक रेड फ़िल्म में काम किया था। इस तरह बेहद व्यक्तिगत जीवन होने के बाद भी वह कक्षा की प्रथम कोटि की छात्र थी। कबड्डी एड फ़िल्म में उनके शानदार अभिनय के बाद से उन्हें बॉलीवुड फ़िल्म में काम करने की प्रस्ताव आने लगे। उनकी पहली फ़िल्म थी अब के बरस सन 2002 में, जिनका निर्देशक राज कंवर ने किया था, लेकिन उसे खाते मिली में एक नए घोषित की फ़िल्म इश्क विश्क से जो जो सन 2003 में रिलीज़ हुई थी। सबसे बाद सन 2006 में मरती हूँ मैं हूँ ना तथा दीवाने, सन 2006 में शिकार, सन 2004 में प्यार मोहनत, सन 2006 में सबसे सबसे अधिक सफल हुई फ़िल्म का विवाह सन 2006 में निर्देशक सूरज बड़जात्या। यह फ़िल्म बेहद सफल फ़िल्म रही तथा भारतीय दर्शकों के साथ दुनिया के अन्य देशों में दर्शकों को भी पसंद आई। आलोकनाथ जन्म 10 जुलाई 1956 में भारतीय फ़िल्म चित्र अभिनेत्री है, जिनमें फ़िल्म सिनेमाओं में और टेलीविज़न में उनके काम के लिए जाना जाता है। उन्होंने सर रिचर्ड टर्नबो द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ बयासी में अंग्रेजी और हिंदी फिल्म हिंदी गांधी के साथ अपना फिल्म की शुरुआत की थी, जिसमें उस वर्ष श्रेष्ठ चित्र के लिए अवकर आदमी को पुरस्कार जीता। वह सोप अशोक बुद्धियाद में दिखाई दिए, जिसमें दो उन्नीस सौ छप्पन में देश की तूफान लाए दिया था। वह रिश्तों में भी हैं, जो उन्नीस सौ निन्यानवे में दो हज़ार एक की प्रारंभिक हुई। वह सपना बाबुल के जैसे स्टार प्लस के धारावाहिक में दिखाई दिए। विदाई या मैं घर खे घर खेल रहा हूँ और रिश्तों क्या कहलाता है। नाथ पर लेख अभिनय विनोदा नया द्वारा बालकात और 2018 में इंडिया मीटू आंदोलन के दौरान कई महिलाओं द्वारा यानी दुराचार का आरोप लगाया गया था और उन पर मुंबई पुलिस द्वारा बलात्कार का आरोप लगाया गया था। दिसंबर 2013 में आलोकनाथ द्वारा निभाया यह अपराधों पर आधारित छूटकीत के लिए मिस्टर सुपर मॉडलिंग का एक्ट करने लगे और तेज से फैल गए। आलोकनाथ की जिज्ञासा मलता टुनटुन पर आलोकनाथ की रुझान क्योंकि आलोकनाथ रचित पैदा करने वाले सामाजिक का विश्लेषण करने के लिए एक टेस्ट की चार जनवरी 2014 को लोकप्रिय हुए। चुटकुलों के प्रतिक्रिया होते हुए अभिनय की स्वीकार किया कि वह उसमें से अधिकांश प्रसिद्ध करते थे। नाथ का जन्म 10 जुलाई उन्नीस सौ छप्पन में खंडगिया बिहार में हुआ था। नाथ के एक एक बहन विनीति मलिक है जो यह रिश्ता क्या कहलाता है में भवानी मुख्य भूमिका में जानी जाती हैं। अनुपम खेर का जन्म 7 मार्च 1955 में शिमला में हुआ था। इसके पिता पुष्कर नाथ एक कश्मीरी पंडित थे। वह पौधों के क्लर्क थे। शिमला में प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद राष्ट्रीय नाटक विद्यालय में एडमिशन में शानदार रूप से की। दो हज़ार नौ में जुड़वा भाई की भूमिका निभाने के लिए श्रेष्ठ अभिनेता की फिल्मफेयर पुरस्कार के लिए अर्जित किया गया था।
एक मध्यवर्गीय लड़की पूनम छोटे से शहर मध्यपुर में रहती है। उसके माता-पिता की मृत्यु बचपन में हो जा हो गई थी और तब उसके उस चाचा कृष्णकांत ने उसके जीवन में एक पिता का कमी को पूरा कर दिया। हालांकि उसके पत्नी रमा ईर्ष्या करती है कि और पूनम को स्वीकार करने में असमर्थ है। इसके परिवृत कि उसके अपनी छोटी रजीना का रंग सांवला है और पूनम से कम सुंदर है। उसके बावजूद रजीना के पूनम के बीच नज़दीकियाँ बढ़ती है और खुद को बहन मानती है। नई दिल्ली में एक प्रसिद्ध व्यापारी हरिश्चंद्र बाबाजी के दो बेटे हैं, विवाहित सुनील और मूर्ति शाहिद और सुरक्षित प्रेम। पूनम का सरल और सनोहर व्यवहार भगत एक चौधरी और कृष्णकांत के दोस्त को प्रभावित करता है, जो प्रेम के लिए उसके शादी का प्रस्ताव लेते हैं। हरी हरीश प्रस्ताव पर उनके राय लेता है। झिझक प्रेम को लगता है कि उसे पहले अपने करियर पर ध्यान देना की जरूरी है। हरीश फैसला लेने से पहले उसे पूनम से मिलने के लिए मना लेता है। प्रेम सहमत है। वे मीशा को मिलने जाते हैं और उसमें पूनम को परिचित करके प्रेम और पूनम तुरंत एक दूसरे से परित आकृष्ट हो जाते हैं, शादी के लिए राजी हो जाते हैं और सगाई कर लेते हैं। कृष्णकांत वाजपेयी को सोनम सवेरम में अपने ग्रंथकाली स्थान पर अभिनय करते हैं ताकि प्रेम और पूनम एक दूसरे को बेहतर तरीके से जान सके। दोनों अपने जीवन से सबसे जादू और रोमांटिक दौर से गुजरते हैं। प्रेम में बढ़ने लगी और जुड़ जुड़ जाते हैं। बाद में हरीश और उसका परिवार तुरंत एक व्यावसायिक बैठक में भाग लेने के लिए घर लौटता है। पूनम और प्रेम टेलीफोन और पत्र के माध्यम से संवाद करने करते हैं। प्रेम व्यवसायिक और शामिल हो जाता है और जापान में एक आवश्यक परियोजना पर काम करता है। लौटने पर परिवार पूनम को एक आश्चर्य के रूप में ले आते हैं और पूनम की पहली यात्रा और प्रेम को सफल व्यवसायिक और पूनम की पहली यात्रा और प्रेम का सफल व्यक्त उदाहरण में सामान्य में एक वस्त्र आयोजित किया गया था। वास्तव और दौरान क्राविधित और ईश्वर राम अपने कमरे में छिप जाते हैं। कृष्णकांत उसके पता है कि अपने गुस्से में उसका सम्मान करता है और राम के प्यार को जीतने के लिए अपने पूरे जीवन की प्रयासों में बा, बावजूद पूनम को स्वीकार करने में इनकार करने पर भी बाहर बोलता है। वह उसे सूचित करता है कि वह एकमात्र व्यक्ति है जिसमें पूनम की कमी कभी सहायक हुई थी। हालांकि शादी से दो दिन पहले मीशा के घर में आग लग जाता है। हालांकि पूनम समय से बाहर हो जाती है। उसे पता चलता है कि रजनी अभी भी अंदर है और उसे बचा लेती है, लेकिन एक प्रकृति के बुरे तरह से जल जाते हैं। डॉक्टर उसके पिता को बताते हैं कि ऐसे मामलों में परिवार भी अपने को इनकार करते हैं। पूनम का निवेदन और एक तस्वीर की वह घायल हो गई थी को सुनकर रजनी पछताते हुए राम को पता चलता है कि वह कितनी क्रूर है। पूनम भग भगत जी टूट के दिल प्रेम को सही कहते हैं क्योंकि वह रामरोध के लिए मधुपुर जाकर रहता है, जैसे कि वह उसके सर्जरी के अनुमति देने वाले छूट पर हस्ताक्षर करने करने वाला है। वह रोना शुरू कर देता है और ऐसे नहीं कर सकता। प्रेम आता है अपने चिट्ठियों को बावजूद पूनम से शादी करने से दिल्ली को बेहतरीन डॉक्टर को लाने के लिए धन यकीन करता है। वह उसके सर्जरी से पहले अनुपस्थित रूप से उसे शादी करता है। दिल्ली के डॉक्टर के मदद से अस्पताल पूनम की सर्जरी सफल पूर्ण करता है। बाद में पूनम और प्रेम प्रारंभिक रूप से शादीशुदा हैं और अपने नए जीवन के लिए घर जाते हैं। अपने शादी की रात में प्रेम पूनम को जले हुए कपड़े पहनने के पहले करता है। फिर फिल्म में एक किसी के साथ समाप्त होती है और उसके वैवाहिक जीवन की शुरुआत होती है। प्रेम को ठीक से बुलाता क्योंकि वह समारोह के लिए मधुपुर जा रहा है, जैसे कि वह उसके सर्जरी की अनुमति लेने वाली छूट पर हस्ताक्षर करने वाला है। वह रोना शुरू कर देता है और ऐसे ही नहीं करता। प्रेम आता है अपने चुटी चुटी के बावजूद पूनम के शादी करने और दिल्ली से बेहतर डॉक्टर दिलाने के शुरुआत करता है। सुनील ने हिंदी सीरियलों समंदर में डुएट किया था। उन्नीस सौ छप्पन में वह दूरदर्शन में ए माउथफुल ऑफ स्क्रीन पे अशोक माथुर के रूप में दिखाए गए थे। उन्हें शाइन गेट उन्नीस सौ अड़सठ में अपनी फिल्म की शुरुआत की, जिसमें बाद उन्होंने कैमियो किया था। 2003 में सिनेमो के फिल्म बागबान में दिखाई गई थी कि बस्ती और कहाँ हो तुम मुख्य भूमिका निभाए। उसे वर्षों में टेलीविज़न श्रृंखलाओं जैसी जैसे कोई नहीं में भी काम किया। 2004 में उन्हें सांची में किया गया था। सिनेमा में 2010 में release TV show Bigg Boss चार में एक प्रावृत्ति के रूप में अभिनय किया। सिनेमा एक कपूर की भारतीय शॉप अशोक प्रसिद्ध एक नई ज़िंदगी के सपने का 2013 में मुख्य भूमिका निभा रहे थे, जिस जिन जिसने उन्हें श्रेष्ठ अभिनेता के लिए इंडिया टेली अवार्ड और श्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए IT award drama लोकप्रिय के साथ अर्जित किया। 2018 में उन्होंने संजय सूरी अभिनेत्री माई बर्थडे सॉन्ग के साथ एक फिल्म निर्देशक के रूप में शुरुआत की। मॉडलिंग के ज़रिए उनके मुलाकात रा, राजलक्ष्मी खंडाविल से हुई। तला, तलाक से छह महीने पहले दोनों की शादी हुई थी। वह नसीफ जौहर के साथ रिश्ते में थे और उससे सगाई कर ली। सगाई टूटने से दो साल पहले तक चलती थी। चौबीस जनवरी 2011 को उन्होंने पूर्ण अभिनेत्री नीलम कोठारी से शादी की। शादी के उसके एक बेटे हैं। अमृता राव उन्होंने मनोविज्ञान के स्नातक किया है। वह सामान्यतः मुंबई में रहती है। उन्होंने अंग्रेज़ी, हिंदी, मराठी और कोंकणी भाषा में का ज्ञान है। अमृता ने अपना करियर मॉडलिंग से शुरुआत किया है। उसका मॉडलिंग की दुनिया में प्रदर्शन अचानक उसी समय हुआ जब अन्य मॉडलिंग में से सिर्फ़ उसे फॉवेरे फिल्म्स के स्क्रीन पर प्रचार के करने के लिए चुना गया था। उस समय वह एक छात्रा थी। एक के बाद 24 महीने के भी कम समय से उन्होंने अधिक रेड फ़िल्म में काम किया था। इस तरह बेहद व्यक्तिगत जीवन होने के बाद भी वह कक्षा की प्रथम कोटि की छात्र थी। कबड्डी एड फ़िल्म में उनके शानदार अभिनय के बाद से उन्हें बॉलीवुड फ़िल्म में काम करने की प्रस्ताव आने लगे। उनकी पहली फ़िल्म थी अब के बरस सन 2002 में, जिनका निर्देशक राज कंवर ने किया था, लेकिन उसे खाते मिली में एक नए घोषित की फ़िल्म इश्क विश्क से जो जो सन 2003 में रिलीज़ हुई थी। सबसे बाद सन 2006 में मरती हूँ मैं हूँ ना तथा दीवाने, सन 2006 में शिकार, सन 2004 में प्यार मोहनत, सन 2006 में सबसे सबसे अधिक सफल हुई फ़िल्म का विवाह सन 2006 में निर्देशक सूरज बड़जात्या। यह फ़िल्म बेहद सफल फ़िल्म रही तथा भारतीय दर्शकों के साथ दुनिया के अन्य देशों में दर्शकों को भी पसंद आई। आलोकनाथ जन्म 10 जुलाई 1956 में भारतीय फ़िल्म चित्र अभिनेत्री है, जिनमें फ़िल्म सिनेमाओं में और टेलीविज़न में उनके काम के लिए जाना जाता है। उन्होंने सर रिचर्ड टर्नबुल द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ बयासी में अंग्रेज़ी और हिंदी फ़िल्म हिंदी गांधी के साथ अपना फ़िल्म की शुरुआत की थी, जिसमें उस वर्ष श्रेष्ठ चित्र के लिए अवकर आदमी को पुरस्कार जीता। वह सोप अशोक बुनियाद में दिखाई दिए, जिसमें दो उन्नीस सौ छप्पन में देश की तूफ़ान लाए दिया था। वह रिश्तों में भी हैं, जो उन्नीस सौ निन्यानवे में 2001 की पारिवारिक हुई। वह सपना बाबुल के जैसे स्टार प्लस के धारावाहिक में दिखाई दिए। विदाई या मैं घर खे घर खेल रहा हूँ और रिश्तों क्या कहलाता है। पर लेख अभिनय विनेदा नया द्वारा बालकात और 2018 में इंडिया मीटू आंदोलन के दौरान कई महिलाओं द्वारा यानी दुराचार का आरोप लगाया गया था और उन पर मुंबई पुलिस द्वारा बलात्कार का आरोप लगाया गया था। दिसंबर 2013 में आलोकनाथ द्वारा निभाया यह अपराधों पर आधारित छूट गीत के लिए मिस्टर सुपरसन मॉडलिंग का एक्ट करने लगे और तेज से फैल गए। आलोकनाथ की जिज्ञासा मलता टुनटुन पर आलोकनाथ की रुझान क्योंकि आलोकनाथ रचित पैदा करने वाले सामाजिक का विश्लोप करने के लिए एक टेस्ट की।
4 जनवरी 2014 को लोकप्रिय हुए। चुटकुलों के प्रतिक्रिया होते हुए अभिनय की स्वीकार किया कि वह उसमें से अधिकांश प्रसिद्ध करते थे। नाथ का जन्म 10 जुलाई उन्नीस सौ छप्पन में खंडगिया, बिहार में हुआ था। नाथ के एक एक बहन विनीति मालिक है जो यह रिश्ता क्या कहलाता है में भवानी मुख्य भूमिका में जानी जाती हैं। अनुप खैर का जन्म 7 मार्च 1955 में शिमला में हुआ था। इसके पिता पुष्कर नाथ एक कश्मीरी पंडित थे। वह पौधों के क्लर्क थे। शिमला में प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद राष्ट्रीय नाटक विद्यालय में एडमिशन में शानदार रूप से की थी। उन्नीस सौ पंचानवे में अनुप खैर की शादी आकृष्ट हो जाते हैं, शादी के लिए राजी हो जाते हैं और सगाई कर लेते हैं। कृष्णकांत वाजपेयी को सोनम सवेरम में अपने दीर्घकालीन स्थान पर अभिनय करते हैं ताकि प्रेम और पूनम एक दूसरे को बेहतर तरीके से जान सके। दोनों अपने जीवन से सबसे जा, जादू और रोमांटिक दौर से गुजरते हैं। प्रेम में बढ़ने लगी और जुड़ जुड़ जाते हैं। बाद में हरीश और उसका परिवार तुरंत एक व्यावसायिक बैठक में भाग लेने के लिए घर लौटता है। पूनम और प्रेम टेलीफोन और पत्र के माध्यम से संवाद करने करते हैं। प्रेम व्यावसायिक और शामिल हो जाता है और जापान में एक आवश्यक परियोजना पर काम करता है। लौटने पर परिवार पूनम को एक आश्चर्य के रूप में ले आते हैं और पूनम की पहली यात्रा और प्रेम को सफल व्यवसायिक और पूनम की पहली यात्रा और प्रेम का सफल व्यक्त उदाहरण में सामान्य में एक वास्तव आयोजित किया गया था। वास्तव और दौरान क्राविदित और ईश्वर राम अपने कमरे में छिप जाते हैं। कृष्णकांत उसके पता है कि अपने गुस्से में उसका सम्मान करता है और राम के प्यार को जीतने के लिए अपने पूरे जीवन की प्रयासों में बा, बावजूद पूनम को स्वीकार करने में इनकार करने पर भी बाहर बोलता है।
वह उसे सूचित करता है कि वह एकमात्र व्यक्ति है जिसमें पूनम की कमी कभी सहायक हुई थी। हालांकि शादी से दो दिन पहले मीशा के घर में आग लग जाता है। हालांकि पूनम समय से बाहर हो जाती है। उसे पता चलता है कि रजनी अभी भी अंदर है और उसे बचा लेती है, लेकिन एक प्रकृति के बुरे तरह से जल जाते हैं। डॉक्टर उसके पिता को बताते हैं कि ऐसे मामलों में परिवार भी अपने को इनकार करते हैं। पूनम का निवेदन और एक तस्वीर की वह घायल हो गई थी को सुनकर रजनी पछताते हुए राम को पता चलता है कि वह कितनी क्रूर है। पूनम भग भगत जी टूट के दिल प्रेम को सही कहते हैं क्योंकि वह रामरोध के लिए मधुपुर जाकर रहता है, जैसे कि वह उसके सर्जरी के अनुमति देने वाले छूट पर हस्ताक्षर करने करने वाला है। वह रोना शुरू कर देता है और ऐसे नहीं कर सकता। प्रेम आता है अपने चिट्ठियों को बावजूद पूनम से शादी करने से दिल्ली को बेहतरीन डॉक्टर को लाने के लिए ढंग यकीन करता है। वह उसके सर्जरी से पहले अनुपस्थित रूप से उसे शादी करता है। दिल्ली के डॉक्टर के मदद से अस्पताल पूनम की सर्जरी सफल पूर्ण करता है। बाद में पूनम और प्रेम प्रारंभिक रूप से शादीशुदा हैं और अपने नए जीवन के लिए घर जाते हैं। अपने शादी की रात में प्रेम पूनम को जले हुए कपड़े पहनने के पहले करता है। फिर फिल्म में एक किसी के साथ समाप्त होती है और उसके वैवाहिक जीवन की शुरुआत होती है। प्रेम को ठीक से बुलाता क्योंकि वह समारोह के लिए मधुपुर जा रहा है, जैसे कि वह उसके सर्जरी की अनुमति लेने वाली छूट पर हस्ताक्षर करने वाला है। वह रोना शुरू कर देता है और ऐसे ही नहीं करता। प्रेम आता है अपने चुटी चुटी के बाजू पूनम के शादी करने और दिल्ली से बेहतर डॉक्टर बुलाने के शुरुआत करता है। सुनील ने हिंदी सीरियलों समंदर में डुएट किया था। उन्नीस में वह दूरदर्शन में एवं माउथफुल ऑफ स्क्रीन पे अशोक माथुर के रूप में दिखाए गए थे। उन्हें शाइन गेट उन्नीस सौ अड़सठ में अपनी फिल्म की शुरुआत की, जिसमें बाद उन्होंने कैमियो किया था। 2003 में सिनेमो के फिल्म बागबान में दिखाई गई थी कि बस्ती और कहाँ हो तुम मुख्य भूमिका निभाए। उसे वर्षों में टेलीविज़न श्रृंखलाओं जैसी जैसे कोई नहीं में भी काम किया। 2004 में उन्हें सांची में किया गया था। सिनेमा में 2010 में release TV show Bigg Boss चार में एक प्रावृत्ति के रूप में अभिनय किया। सिनेमा एक कपूर की भारतीय शॉप अशोक प्रसिद्ध एक नई ज़िंदगी के सपने का 2013 में मुख्य भूमिका निभा रहे थे, जिस जिन जिसने उन्हें श्रेष्ठ अभिनेता के लिए इंडिया टेली अवार्ड और श्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए IT award drama लोकप्रिय के साथ अर्जित किया। 2018 में उन्होंने संजय सूरी अभिनेत्री माई बर्थडे सॉन्ग के साथ एक फिल्म निर्देशक के रूप में शुरुआत की। मॉडलिंग के ज़रिए उनके मुलाकात रा, राजलक्ष्मी खंडाविल से हुई। तला, तलाक से छह महीने पहले दोनों की शादी हुई थी। वह नसीफ जौहर के साथ रिश्ते में थे और उससे सगाई कर ली। सगाई टूटने से दो साल पहले तक चलती थी। चौबीस जनवरी 2011 को उन्होंने पूर्व अभिनेत्री नीलम कोठारी से शादी की। शादी के उसके एक बेटे हैं। अमृता राव उन्होंने मनोविज्ञान के स्नातक किया है। वह सामान्यतः मुंबई में रहती है। उन्होंने अंग्रेज़ी, हिंदी, मराठी और कोंकणी भाषा में का ज्ञान है। अमृता ने अपना करियर मॉडलिंग से शुरुआत किया है। उसका मॉडलिंग की दुनिया में प्रदर्शन अचानक उसी समय हुआ जब अन्य मॉडलिंग में से सिर्फ़ उसे फॉवेरे फिल्म्स के स्क्रीन पर प्रचार के करने के लिए चुना गया था। उस समय वह एक छात्रा थी। एक के बाद 24 महीने के भी कम समय से उन्होंने अधिक रेड फ़िल्म में काम किया था। इस तरह बेहद व्यक्तिगत जीवन होने के बाद भी वह कक्षा की प्रथम कोटि की छात्र थी। कबड्डी।
एड फ़िल्म में उनके शानदार अभिनय के बाद से उन्हें बॉलीवुड फ़िल्म में काम करने की प्रस्ताव आने लगे। उनकी पहली फ़िल्म थी अब के बरस सन 2002 में, जिनका निर्देशक राज कंवर ने किया था, लेकिन उसे खाते मिली में एक नए घोषित की फ़िल्म इश्क विश्क से जो जो सन 2003 में रिलीज़ हुई थी। सबसे बाद सन 2006 में मरती हूँ मैं हूँ ना तथा दीवाने, सन 2006 में शिकार, सन 2004 में प्यार मोहनत, सन 2006 में सबसे सबसे अधिक सफल हुई फ़िल्म का विवाह सन 2006 में निर्देशक सूरज बड़जात्या। यह फ़िल्म बेहद सफल फ़िल्म रही तथा भारतीय दर्शकों के साथ दुनिया के अन्य देशों में दर्शकों को भी पसंद आई। आलोकनाथ जन्म 10 जुलाई 1956 में भारतीय फ़िल्म चित्र अभिनेत्री है, जिनमें फ़िल्म सिनेमाओं में और टेलीविज़न में उनके काम के लिए जाना जाता है। उन्होंने सर रिचर्ड टर्नबुल द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ बयासी में अंग्रेज़ी और हिंदी फ़िल्म हिंदी गांधी के साथ अपना फ़िल्म की शुरुआत की थी, जिसमें उस वर्ष श्रेष्ठ चित्र के लिए अवकर आदमी को पुरस्कार जीता। वह सोप अशोक बुद्धियाद में दिखाई दिए, जिसमें दो उन्नीस सौ छप्पन में देश की तूफ़ान लाए दिया था। वह रिश्तों में भी है, जो उन्नीस सौ निन्यानवे में 2001 की पारिवारिक हुई। वह सपना बाबुल के जैसे स्टार प्लस के धारावाहिक में दिखाई दिए। विदाई या मैं घर खे घर खेल रहा हूँ और रिश्तों क्या कहलाता है। नाथ पर लेख अभिनय विनोद नायर द्वारा बालकात और 2018 में इंडिया मीटू आंदोलन के दौरान कई महिलाओं द्वारा यानी दुराचार का आरोप लगाया गया था और उन पर मुंबई पुलिस द्वारा बलात्कार का आरोप लगाया गया था। दिसंबर 2013 में आलोकनाथ द्वारा निभाया यह अपराधों पर आधारित छूट के लिए मिस्टर सुपर मॉडलिंग का एक्ट करने लगे और तेज़ी से फैल गए। आलोकनाथ की जिज्ञासा मलता टुनटुन पर आलोकनाथ की रुझान क्योंकि आलोकनाथ रचित पैदा करने वाले सामाजिक का विश्लेषण करने के लिए एक टेस्ट की चार जनवरी 2014 को लोकप्रिय हुए। चुटकुलों के प्रतिक्रिया होते हुए अभिनय की स्वीकार किया कि वह उसमें से अधिकांश प्रसिद्ध करते थे। नाथ का जन्म 10 जुलाई उन्नीस सौ छप्पन में खंडगिया, बिहार में हुआ था। नाथ के एक एक बहन विनीति मालिक है जो यह रिश्ता क्या कहलाता है में भवानी मुख्य भूमिका में जानी जाती हैं। अनुप खैर का जन्म 7 मार्च 1955 में शिमला में हुआ था। इसके पिता पुष्कर नाथ एक कश्मीरी पंडित थे। वह पौधों के क्लर्क थे। शिमला में प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद राष्ट्रीय नाटक विद्यालय में एडमिशन में शानदार रूप से की थी। उन्नीस सौ पंचानवे में अनुप खैर की शादी किरण खेर से हुई थी। अपने फिल्म करियर की शुरुआत अनुप खैर ने उन्नीस सौ बिरासी में गरम मसाला नामक फिल्म में की थी, लेकिन उन्नीस सौ चौरासी में आई शिकस्त उनकी पहली हिट फिल्म मानी जाता है। 2006 में अनुप खैर के एबीसी न्यूज़ डायरेक्ट भारतीय टीवी सीरियल में सुनाया, जो प्राचीन भारत में नौवीं सप्ताह के यात्रा पर वर्णन करता था। अमृता प्रकाश एक भारतीय अभिनेत्री हैं और मॉडल हैं। उन्होंने चार साल के उम्र में अपने अभिनय करियर की शुरुआत की और बॉलीवुड का मलयालम दोनों फिल्म में अभिनय किया। करियर की शुरुआत की और बॉलीवुड मलयालम दोनों फिल्म में अभिनय किया। तब से उन्हें Bollywood film TV television release की और तब उसके उस चाचा कृष्णकांत ने उसके जीवन में एक पिता का कमी को पूरा कर दिया। हालांकि उसके पत्नी रमा ईर्ष्या करती है कि और पूनम को स्वीकार करने में असमर्थ है। इसके परिवृत कि उसके अपनी छोटी रजीना का रंग सांवला है और पूनम से कम सुंदर है। उसके बावजूद रजीना के पूनम के बीच नज़दीकियां बढ़ती है और खुद को बहन मानती है। नई दिल्ली में एक प्रसिद्ध व्यापारी हरिचंद बाबाजी के दो बेटे हैं, विवाहित सुनील और मूर्ति शाहिद और सुरक्षित प्रेम। पूनम का सरल और सनोहर व्यवहार भगत एक चौधरी और कृष्णकांत के दोस्त को प्रभावित करता है, जो प्रेम के लिए उसके शादी का प्रस्ताव लेते हैं। हरी हरीश प्रस्ताव पर उनके राय लेता है। झिझक प्रेम को लगता है कि उसे पहले अपने करियर पर ध्यान देना की जरूरी है। हरीश फैसला लेने से पहले उसे पूनम से मिलने के लिए मना लेता है। प्रेम सहमत है। वे मिशा को मिलने जाते हैं और उसमें पूनम को परिचित करके प्रेम और पूनम तुरंत एक दूसरे से परित आकृष्ट हो जाते हैं। शादी के लिए राजी हो जाते हैं और सगाई कर लेते हैं। कृष्णकांत वाजपेयी को सोनम सवेरम में अपने ग्रंथकाली स्थान पर अभिनय करते हैं ताकि प्रेम और पूनम एक दूसरे को बेहतर तरीके से जान सके। दोनों अपने जीवन से सबसे जा, जादू और रोमांटिक दौर से गुजरते हैं। प्रेम में बढ़ने लगी और जुड़ जुड़ जाते हैं। बाद में हरीश और उसका परिवार तुरंत एक व्यवसायिक बैठक में भाग लेने के लिए घर लौटता है। पूनम और प्रेम टेलीफोन और पत्र के माध्यम से संवाद करने करते हैं। प्रेम व्यवसायिक और शामिल हो जाता है और जापान में एक आवश्यक परियोजना पर काम करता है। लौटने पर परिवार पूनम को एक आश्चर्य के रूप में ले आते हैं और पूनम की पहली यात्रा और प्रेम को सफल व्यवसायिक और पूनम की पहली यात्रा और प्रेम का सफल व्यक्त उदाहरण में सामान्य में एक वस्त्र आयोजित किया गया था। वास्तव और दौरान क्राविदित और ईश्वर राम अपने कमरे में छिप जाते हैं। कृष्णकांत उसके पता है कि अपने गुस्से में उसका सम्मान करता है और राम के प्यार को जीतने के लिए अपने पूरे जीवन की प्रयासों में बा, बावजूद पूनम को स्वीकार करने में इनकार करने पर भी बाहर बुलता है। वह उसे सूचित करता है कि वह एकमात्र व्यक्ति है जिसमें पूनम की कमी कभी सहायक हुई थी। हालाँकि शादी से दो दिन पहले मीशा के घर में आग लग जाता है। हालांकि पूनम समय से बाहर हो जाती है। उसे पता चलता है कि रजनी अभी भी अंदर है और उसे बचा लेती है, लेकिन एक प्रकृति के बुरे तरह से जल जाते हैं। डॉक्टर उसके पिता को बताते हैं कि ऐसे मामलों में परिवार भी अपने को इनकार करते हैं। पूनम का निवेदन और एक तस्वीर की वह घायल हो गई थी को सुनकर रजनी पछताते हुए राम को पता चलता है कि वह कितनी क्रूर है। पूनम भग भगत जी टूट के दिल प्रेम को सही कहते हैं, क्योंकि वह रामरोध के लिए मधुपुर जाकर रहता है, जैसे कि वह उसके सर्जरी के अनुमति देने वाले छूट पर हस्ताक्षर करने करने वाला है। वह रोना शुरू कर देता है और ऐसे नहीं कर सकता। प्रेम आता है अपने चिट्ठियों को बावजूद पूनम से शादी करने से दिल्ली को बेहतरीन डॉक्टर को लाने के लिए ढंग यकीन करता है। वह उसके सर्जरी से पहले अनुपस्थित रूप से उसे शादी करता है। दिल्ली के डॉक्टर के मदद से अस्पताल पूनम की सर्जरी सफल पूर्ण करता है। बाद में पूनम और प्रेम प्रारंभिक रूप से शादीशुदा हैं और अपने नए जीवन के लिए घर जाते हैं। अपने शादी की रात में प्रेम पूनम को जले हुए कपड़े पहनने के पहले करता है। फिर फिल्म में एक किसी के साथ समाप्त होती है और उसके वैवाहिक जीवन की शुरुआत होती है। प्रेम को ठीक से बुलाता क्योंकि वह समारोह के लिए मधुपुर जा रहा है, जैसे कि वह उसके सर्जरी की अनुमति लेने वाली छूट पर हस्ताक्षर करने वाला है। वह रोना शुरू कर देता है और ऐसे ही नहीं करता। प्रेम आता है अपने चुटी चुटी के बाजू पूनम के शादी करने और दिल्ली से बेहतर डॉक्टर दिलाने के शुरुआत करता है। सुनील ने हिंदी सीरियलों समंदर में डेब्यू किया था। उन्नीस सौ छप्पन में वह दूरदर्शन में ए माउथफुल ऑफ स्क्रीन पे अशोक माथुर के रूप में दिखाए गए थे। उन्हें शाइन गेट उन्नीस सौ अड़सठ में अपनी फ़िल्म की शुरुआत की, जिसमें बाद उन्होंने कैमियो किया था। 2003 में सिनेमो के फ़िल्म बागबान में दिखाई गई थी कि बस्ती और कहाँ हो तुम मुख्य भूमिका निभाए। उसे वर्षों में टेलीविज़न श्रृंखलाओं जैसी जैसे कोई नहीं में भी काम किया। 2004 में उन्हें सांची में किया गया था। सिनेमा में 2010 में release TV show Bigg Boss चार में एक प्रवृत्ति के रूप में अभिनय किया। सिनेमा एक कपूर की भारतीय शॉप अशोक प्रसिद्ध एक नई ज़िंदगी के सपने का 2013 में मुख्य भूमिका निभा रहे थे। जिस जिन जिसने उन्हें श्रेष्ठ अभिनेता के लिए इंडिया टेली अवार्ड और श्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए IT award drama लोकप्रिय के साथ अर्जित किया। 2018 में उन्होंने संजय सूरी अभिनीत माई बर्थडे सॉन्ग के साथ एक फ़िल्म निर्देशक के रूप में शुरुआत की। मॉडलिंग के ज़रिए उनके मुलाकात रा, राजलक्ष्मी खंडाविल से हुई। तला, तलाक से छह महीने पहले दोनों की शादी हुई थी। वह नसीफ जौहर के साथ रिश्ते में थे और उससे सगाई कर ली। सगाई टूटने से दो साल पहले तक चलती थी। चौबीस जनवरी 2011 को उन्होंने पूर्ण अभिनेत्री नीलम कोठारी से शादी की। शादी के उसके एक बेटे हैं। अमृता राव उन्होंने मनोविज्ञान के स्नातक किया है। वह सामान्यतः मुंबई में रहती है। उन्होंने अंग्रेज़ी, हिंदी, मराठी और कोंकणी भाषा में का ज्ञान है। अमृता ने अपना करियर मॉडलिंग से शुरुआत किया है। उसका मॉडलिंग की दुनिया में प्रदर्शन अचानक उसी समय हुआ जब अन्य मॉडलिंग में से सिर्फ़ उसे फॉवेरे फिल्म्स के स्क्रीन पर प्रचार के करने के लिए चुना गया था। उस समय वह एक छात्रा थी। एक के बाद 24 महीने के भी कम समय से उन्होंने अधिक रेड फ़िल्म में काम किया था। इस तरह बेहद व्यक्तिगत जीवन होने के बाद भी वह कक्षा की प्रथम कोटि की छात्र थी। कबड्डी।
एड फ़िल्म में उनके शानदार अभिनय के बाद से उन्हें बॉलीवुड फ़िल्म में काम करने की प्रस्ताव आने लगे। उनकी पहली फ़िल्म थी अब के बरस सन 2002 में, जिनका निर्देशक राज कंवर ने किया था, लेकिन उसे खाते मिली में एक नए घोषित की फ़िल्म इश्क विश्क से जो जो सन 2003 में रिलीज़ हुई थी। सबसे बाद सन 2006 में मरती हूँ मैं हूँ ना तथा दीवाने, सन 2006 में शिकार, सन 2004 में प्यार मेहनत, सन 2006 में सबसे सबसे अधिक सफल हुई फ़िल्म का विवाह सन 2006 में निर्देशक सूरज बड़जात्या। यह फ़िल्म बेहद सफल फ़िल्म रही तथा भारतीय दर्शकों के साथ दुनिया के अन्य देशों में दर्शकों को भी पसंद आई। आलोकनाथ जन्म 10 जुलाई 1956 में भारतीय फ़िल्म चित्र अभिनेत्री है, जिनमें फ़िल्म सिनेमाओं में और टेलीविज़न में उनके काम के लिए जाना जाता है। उन्होंने सर रिचर्ड टर्नबो द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ बयासी में अंग्रेज़ी और हिंदी फ़िल्म हिंदी गांधी के साथ अपना फ़िल्म की शुरुआत की थी, जिसमें उस वर्ष श्रेष्ठ चित्र के लिए अवकर आदमी को पुरस्कार जीता। वह सोप अशोक बुद्धियाद में दिखाई दिए, जिसमें दो उन्नीस सौ छप्पन में देश की तूफ़ान लाए दिया था। वह रिश्तों में भी है, जो उन्नीस सौ निन्यानवे में 2001 की पारिवारिक हुई। वह सपना बाबुल के जैसे स्टार प्लस के धारावाहिक में दिखाई दिए। विदाई या मैं घर खे घर खेल रहा हूँ और रिश्तों क्या कहलाता है। पर लेख अभिनय विनोद नायर द्वारा बालकात और 2018 में इंडिया मीटू आंदोलन के दौरान कई महिलाओं द्वारा यानी दुराचार का आरोप लगाया गया था और उन पर मुंबई पुलिस द्वारा बलात्कार का आरोप लगाया गया था। दिसंबर 2013 में आलोकनाथ द्वारा निभाया यह अपराधों पर आधारित छूट गीत के लिए मिस्टर सुपर मॉडलिंग का एक्ट करने लगे और तेज़ी से फैल गए। आलोकनाथ की जिज्ञासा मलता टुनटुन पर आलोकनाथ की रुझान क्योंकि आलोकनाथ रचित पैदा करने वाले सामाजिक का विश्लेषण करने के लिए एक टेस्ट की 4 जनवरी 2014 को लोकप्रिय हुए। चुटकुलों के प्रतिक्रिया होते हुए अभिनय की स्वीकार किया कि वह उसमें से अधिकांश प्रसिद्ध करते थे। नाथ का जन्म 10 जुलाई उन्नीस सौ छप्पन में खंडगिया, बिहार में हुआ था। नाथ के एक एक बहन विनीति मालिक है, जो यह रिश्ता क्या कहलाता है में भवानी मुख्य भूमिका में जानी जाती हैं। अनुप खैर का जन्म 7 मार्च 1955 में शिमला में हुआ था। इसके पिता पुष्कर नाथ एक कश्मीरी पंडित थे। वह पौधों के क्लर्क थे। शिमला में प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद राष्ट्रीय नाटक विद्यालय में एडमिशन में शानदार रूप से की थी। उन्नीस सौ पंचानवे में अनुप खैर की शादी किरण खेर से हुई थी। अपने फिल्म करियर की शुरुआत अनुप खैर ने उन्नीस सौ बिरासी में गरम मसाला नामक फिल्म में की थी, लेकिन उन्नीस सौ चौरासी में आई शिकस्त उनकी पहली हिट फिल्म मानी जाता है। 2006 में अनुप खैर के एबीसी न्यूज़ डायरेक्ट भारतीय टीवी सीरियल में सुनाया, जो प्राचीन भारत में नौवीं शताब्दी के यात्रा पर वर्णन करता था। अमृता प्रकाश एक भारतीय अभिनेत्री हैं और मॉडल हैं। उन्होंने चार साल के उम्र में अपने अभिनय करियर की शुरुआत की और बॉलीवुड का मलयालम दोनों फिल्म में अभिनय किया। करियर की शुरुआत की और बॉलीवुड मलयालम दोनों फिल्म में अभिनय किया। तब से उन्हें Bollywood film, TV series, television release किया गया था। एक मध्यवर्गीय लड़की पूनम छोटे से शहर मध्यपुर में रहती है। उसके माता-पिता की मृत्यु बचपन में हो जा हो गई थी और तब उसके चाचा कृष्णकांत ने उसके जीवन में एक पिता का कमी को पूरा कर दिया। हालांकि उसके पत्नी रमा ईर्ष्या करती है कि और पूनम को स्वीकार करने में असमर्थ है। इसके परिवर्त कि उसके अपनी छोटी रजीना का रंग सांवला है और पूनम से कम सुंदर है। उसके बावजूद रजीना के पूनम के बीच नज़दीकियां बढ़ती है और खुद को बहन मानती है। नई दिल्ली में एक प्रसिद्ध व्यापारी हरिश्चंद्र बाबाजी के दो बेटे हैं। विवाहित सुनील और उत्साहित और सुरक्षित प्रेम। पूनम का सरल और मनोहर व्यवहार भगत एक चौधरी और कृष्णकांत के दोस्त को प्रभावित करता है, जो प्रेम के लिए उसके शादी का प्रस्ताव लेते हैं। हरी हरीश प्रस्ताव पर उनके राय लेता है। झिझक प्रेम को लगता है कि उसे पहले अपने करियर पर ध्यान देना की जरूरी है। हरीश फैसला लेने से पहले उसे पूनम से मिलने के लिए मना लेता है। प्रेम सहमत है। वे मीशा को मिलने जाते हैं और उसमें पूनम को परिचित करके प्रेम और पूनम तुरंत एक दूसरे से परित आकृष्ट हो जाते हैं। शादी के लिए राजी हो जाते हैं और सगाई कर लेते हैं। कृष्णकांत वाजपेयी को सोनम सवेरम में अपने ग्रंथकाली स्थान पर अभिनय करते हैं ताकि प्रेम और पूनम एक दूसरे को बेहतर तरीके से जान सके। दोनों अपने जीवन से सबसे जा, जादू और रोमांटिक दौर से गुजरते हैं। प्रेम में बढ़ने लगी और जुड़ जुड़ जाते हैं। बाद में हरीश और उसका परिवार तुरंत एक व्यवसायिक बैठक में भाग लेने के लिए घर लौटता है। पूनम और प्रेम टेलीफोन और पत्र के माध्यम से संवाद करने करते हैं। प्रेम व्यवसायिक और शामिल हो जाता है और जापान में एक आवश्यक परियोजना पर काम करता है। लौटने पर परिवार पूनम को एक आश्चर्य के रूप में ले आते हैं और पूनम की पहली यात्रा और प्रेम को सफल व्यवसायिक और पूनम की पहली यात्रा और प्रेम का सफल व्यक्त उदाहरण में सामान्य में एक वास्ता आयोजित किया गया था। वास्तव और दौरान क्राविदित और ईश्वर राम अपने कमरे में छिप जाते हैं। कृष्णकांत उसके पता है कि अपने गुस्से में उसका सम्मान करता है और राम के प्यार को जीतने के लिए अपने पूरे जीवन की प्रयासों में बा, बावजूद पूनम को स्वीकार करने में इनकार करने पर भी बाहर बोलता है। वह उसे सूचित करता है कि वह एकमात्र व्यक्ति है जिसमें पूनम की कमी कभी सहायक हुई थी। हालाँकि शादी से दो दिन पहले मीशा के घर में आग लग जाता है। हालांकि पूनम समय से बाहर हो जाती है। उसे पता चलता है कि रजनी अभी भी अंदर है और उसे बचा लेती है, लेकिन एक प्रकृति के बुरे तरह से जल जाते हैं। डॉक्टर उसके पिता को बताते हैं कि ऐसे मामलों में परिवार भी अपने को इनकार करते हैं। पूनम का निवेदन और एक तस्वीर की वह घायल हो गई थी को सुनकर रजनी पछताते हुए राम को पता चलता है कि वह कितनी क्रूर है। पूनम भग भगत जी टूट के दिल प्रेम को सही कहते हैं क्योंकि वह रामरोध के लिए मधुपुर जाकर रहता है, जैसे कि वह उसके सर्जरी के अनुमति देने वाले छूट पर हस्ताक्षर करने करने वाला है। वह रोना शुरू कर देता है और ऐसे नहीं कर सकता। प्रेम आता है अपने चिट्ठियों को बावजूद पूनम से शादी करने से दिल्ली को बेहतरीन डॉक्टर को लाने के लिए ढंग यकीन करता है। वह उसके सर्जरी से पहले अनुपस्थित रूप से उसे शादी करता है। दिल्ली के डॉक्टर के मदद से अस्पताल पूनम की सर्जरी सफल पूर्ण करता है। बाद में पूनम और प्रेम प्रारंभिक रूप से शादीशुदा हैं और अपने नए जीवन के लिए घर जाते हैं। अपने शादी की रात में प्रेम पूनम को जले हुए कपड़े पहनने के पहले करता है। फिर फिल्म में एक किसी के साथ समाप्त होती है और उसके वैवाहिक जीवन की शुरुआत होती है। प्रेम को ठीक से बुलाता क्योंकि वह समारोह के लिए मधुपुर जा रहा है, जैसे कि वह उसके सर्जरी की अनुमति लेने वाली छूट पर हस्ताक्षर करने वाला है। वह रोना शुरू कर देता है और ऐसे ही नहीं करता। प्रेम आता है अपने चुटी चुटी के बाजू पूनम के शादी करने और दिल्ली से बेहतर डॉक्टर लाने के शुरुआत करता है। सुनील ने हिंदी सीरियलों समंदर में डुई किया था। उन्नीस सौ छप्पन में वह दूरदर्शन में ए माउथफुल ऑफ स्क्रीन पे अशोक माथुर के रूप में दिखाए गए थे। उन्हें शाइन गेट उन्नीस सौ अड़सठ में अपनी फ़िल्म की शुरुआत की, जिसमें बाद उन्होंने कैमियो किया था। 2003 में सिनेमो के फ़िल्म बागबान में दिखाई गई थी कि बस्ती और कहाँ हो तुम मुख्य भूमिका निभाए। उसे वर्षों में टेलीविज़न श्रृंखलाओं जैसी जैसे कोई नहीं में भी काम किया। 2004 में उन्हें सांची में किया गया था। सिनेमा में 2010 में release TV show Bigg Boss चार में एक प्रावृत्ति के रूप में अभिनय किया। सिनेमा एक कपूर की भारतीय शॉप अशोक प्रसिद्ध एक नई ज़िंदगी के सपने का 2013 में मुख्य भूमिका निभा रहे थे। जिस जिन जिसने उन्हें श्रेष्ठ अभिनेता के लिए इंडिया टेली अवार्ड और श्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए IT award drama लोकप्रिय के साथ अर्जित किया। 2018 में उन्होंने संजय सूरी अभिनेत्री माई बर्थडे सॉन्ग के साथ एक फ़िल्म निर्देशक के रूप में शुरुआत की। मॉडलिंग के ज़रिए उनके मुलाकात रा, राजलक्ष्मी खंडाविल से हुई। तला, तलाक से छह महीने पहले दोनों की शादी हुई थी। वह नसीफ जौहर के साथ रिश्ते में थे और उससे सगाई कर ली। सगाई टूटने से दो साल पहले तक चलती थी। चौबीस जनवरी 2011 को उन्होंने पूर्ण अभिनेत्री नीलम कोठारी से शादी की। शादी के उसके एक बेटे हैं। अमृता राव उन्होंने मनोविज्ञान के स्नातक किया है। वह सामान्यतः मुंबई में रहती है। उन्होंने अंग्रेज़ी, हिंदी, मराठी और कोंकणी भाषा में का ज्ञान है। अमृता ने अपना करियर मॉडलिंग से शुरुआत किया है। उसका मॉडलिंग की दुनिया में प्रदर्शन अचानक उसी समय हुआ जब अन्य मॉडलिंग में से सिर्फ़ उसे फॉवेरे फिल्म्स के स्क्रीन पर प्रचार के करने के लिए चुना गया था। उस समय वह एक छात्रा थी। एक के बाद 24 महीने के भी कम समय से उन्होंने अधिक रेड फ़िल्म में काम किया था। इस तरह बेहद व्यक्तिगत जीवन होने के बाद भी वह कक्षा की प्रथम कोटि की छात्र थी। कबड्डी।
एड फ़िल्म में उनके शानदार अभिनय के बाद से उन्हें बॉलीवुड फ़िल्म में काम करने की प्रस्ताव आने लगे। उनकी पहली फ़िल्म थी अब के बरस सन 2002 में, जिनका निर्देशक राज कंवर ने किया था, लेकिन उसे खाते मिली में एक नए घोषित की फ़िल्म इश्क विश से जो जो सन 2003 में रिलीज़ हुई थी। सबसे बाद सन 2006 में मरती हूँ मैं हूँ ना तथा दीवाने, सन 2006 में शिकार, सन 2004 में प्यार मोहनत, सन 2006 में सबसे सबसे अधिक सफल हुई फ़िल्म का विवाह सन 2006 में निर्देशक सूरज बड़जात्या। यह फ़िल्म बेहद सफल फ़िल्म रही तथा भारतीय दर्शकों के साथ दुनिया के अन्य देशों में दर्शकों को भी पसंद आई। आलोकनाथ जन्म 10 जुलाई 1956 में भारतीय फ़िल्म चित्र अभिनेत्री है, जिनमें फ़िल्म सिनेमाओं में और टेलीविज़न में उनके काम के लिए जाना जाता है। उन्होंने सर रिचर्ड टर्नबो द्वारा निर्देशित उन्नीस सौ बयासी में अंग्रेज़ी और हिंदी फ़िल्म हिंदी गांधी के साथ अपना फ़िल्म की शुरुआत की थी, जिसमें उस वर्ष श्रेष्ठ चित्र के लिए अवकर आदमी को पुरस्कार जीता। वह सोप अशोक बुद्धियाद में दिखाई दिए, जिसमें दो उन्नीस सौ छप्पन में देश की तूफ़ान लाए दिया था। वह रिश्तों में भी हैं, जो उन्नीस सौ निन्यानवे में 2001 की प्रारंभिक हुई। वह सपना बाबुल के जैसे स्टार प्लस के धारावाहिक में दिखाई दिए। विदाई या मैं घर खे घर खेल रहा हूँ और रिश्तों क्या कहलाता है। पर लेख अभिनय विनोद नया द्वारा बालकात और 2018 में इंडिया मीटू आंदोलन के दौरान कई महिलाओं द्वारा यानी दुराचार का आरोप लगाया गया था और उन पर मुंबई पुलिस द्वारा बलात्कार का आरोप लगाया गया था। दिसंबर 2013 में आलोकनाथ द्वारा निभाया यह अपराधों पर आधारित छूट गीत के लिए मिस्टर सुपर मॉडलिंग का एक्ट करने लगे और तेज से फैल गए। आलोकनाथ की जिज्ञासा मलता टुनटुन पर आलोकनाथ की रुझान क्योंकि आलोकनाथ रचित पैदा करने वाले सामाजिक का विश्लेषण करने के लिए एक टेस्ट की 4 जनवरी 2014 को लोकप्रिय हुए। चुटकुलों के प्रतिक्रिया होते हुए अभिनय की स्वीकार किया कि वह उसमें से अधिकांश प्रसिद्ध करते थे। नाथ का जन्म 10 जुलाई उन्नीस सौ छप्पन में खंडगिया, बिहार में हुआ था। नाथ के एक एक बहन विनीति मालिक है जो यह रिश्ता क्या कहलाता है में भवानी मुख्य भूमिका में जानी जाती हैं। अनुप खैर का जन्म 7 मार्च 1955 में शिमला में हुआ था। इसके पिता पुष्कर नाथ एक कश्मीरी पंडित थे। वह पौधों के क्लर्क थे। शिमला में प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद राष्ट्रीय नाटक विद्यालय में एडमिशन में शानदार रूप से की थी। उन्नीस सौ पंचानवे में अनुप खैर की शादी किरण खेर से हुई थी। अपने फिल्म करियर की शुरुआत अनुप खैर ने उन्नीस सौ बिरासी में गरम मसाला नामक फिल्म में की थी, लेकिन उन्नीस सौ चौरासी में आई शिकस्त उनकी पहली हिट फिल्म मानी जाता है। 2006 में अनुप खैर के एबीसी न्यूज़ डायरेक्ट भारतीय टीवी सीरियल में सुनाया, जो प्राचीन भारत में नौवीं शताब्दी के यात्रा पर वर्णन करता था। अमृता प्रकाश एक भारतीय अभिनेत्री हैं और मॉडल हैं। उन्होंने चार साल के उम्र में अपने अभिनय करियर की शुरुआत की और बॉलीवुड का मलयालम दोनों फिल्म में अभिनय किया। करियर की शुरुआत की और बॉलीवुड मलयालम दोनों फिल्म में अभिनय किया। तब से उन्हें बॉलीवुड फिल्म।